नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। HCS यानी कि haryana pcs की तैयारी कर रहे हैं तो उसकी फ्री प्लेलिस्ट बिल्कुल बना दी गई है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी गई। सारे वीडियो फ्री थे, फ्री है, फ्री रहेंगे। क्रैश कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं तो 8564880530 या फिर 9696066089 पे कॉल या वाट्सएप करके जानकारी ले सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में।
यदि स्टडी फॉर civil services के छात्र हैं तो ये वाला टेलीग्राम जरूर ज्वाइन करके रखिए। यूट्यूब चैनल में हमारे साथ है तो भी ये वाला टेलीग्राम ज्वाइन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट, सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक्स, सारा रिवीजन सब कुछ यहाँ पे बताया जाता है।
टेस्ट को ध्यान से अटेम्प्ट करिए और बताइए कितना स्कोर आपने किया है, कितने सही किए हैं टोटल क्वेश्चन में से। सभी लोग अपना अपना स्कोर जरूर कमेंट करिए। देखिए ये हमारा HCS डेली क्विज चैनल है, इसमें डेली क्विज होती है बिल्कुल फ्री में, इसको जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। ये हमारा इंस्टाग्राम का पेज है, इसको जरूर फॉलो कर लीजिएगा। Study for civil dot services करके अगर आप इंस्टाग्राम में सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दी हुई है। इसमें आप स्टोरी सेक्शन जरूर देखते रहा करिए, प्लस इसमें हाईलाइट्स आते रहते हैं और प्लस पोस्ट आती रहती है, इनको जरूर फॉलो करते रहिए।
दोस्तों, haryana pcs के prelims एग्जामिनेशन के लिए ये full length mock test paper number 6 है। इससे पहले हमने 5 ऐसे ही फुल लेंथ मॉक लगाए हैं, वीडियोस के माध्यम से आपने देख सकते हैं, ठीक है, चैनल पर उपलब्ध है। चलिए शुरू करते हैं। कुल मिलाकर 100 एमसीक्यूज हैं, जैसा कि परीक्षा में फॉर्मेट रहेगा और ये बाइलिंगुअल फॉर्मेट में है तो किसी भी अभ्यर्थी को समझने में कोई समस्या नहीं होगी। पहला प्रश्न ये प्राचीन इतिहास वाले सेगमेंट से जुड़ा हुआ है, आइए देखते हैं। तो इसमें आपसे विषम विकल्प पूछा जा रहा है कि select the odd option among the following. असल में ये जो पेयर दिए हुए हैं, जैसे रंगपुर का संबंध सतलज नदी से है, ऐसा दिया हुआ है, इसमें से सभी गलत हैं, जितने दिए हैं सभी गलत हैं, कोई एक सही है और वो सही वाला कौन सा है ये आपको चुनना है। तो बताइए, यहाँ रंगपुर का संबंध सतलज से है ऐसा दिया है, रोपड़ का संबंध दाश्क से है, लोथल जो है ये भोगवा नदी से संबंधित है और सुतकांगेडोर पुरातत्व स्थलों के बारे में यहाँ चर्चा हो रही है, तो ये मादर नदी से जुड़ा हुआ है। देखिए इसका सी वाला हो जाएगा, लोथल और भोगवा का जो कॉम्बिनेशन है वो एकदम परफेक्ट है। बाकी अगर आप देखें तो रंगपुर का संबंध मादर नदी से है और रोपड़ का संबंध सतलज से है, ठीक है, यहाँ दाश्क दे दिया है तो वो गलत हो गया है, और सुतकांगेडोर जो है ये दाश्क से संबंधित है, बाकी लोथल वाला सही था तो हमने सी को चुना है। इसके बाद आगे चलते हैं, question number second, Ravindra Singh Bisht जो कि एक पुरातत्वविद थे, इन्होंने निम्नलिखित में से किस हड़प्पा स्थल की खुदाई की थी और उन्होंने इस स्थल की खुदाई कब की थी, ये दोनों पूछा है, मतलब स्थान का नाम आपको बताना है और डेट बतानी है। तो यहाँ दिया है चन्हूदड़ो और 1972, रोपड़ और 1972, आलमगीरपुर 1974 और बनवाली या बनावली जो भी आप कहें इसे, इसका 1974, इस प्रकार से समय दिया हुआ है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो डी वाला ही है, इसे आप देखिए, बनावली या बनवाली और 1974 रविंद्र सिंह बिष्ट जी के द्वारा इसका उत्खनन करवाया गया था। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं।
निम्नलिखित में से किसकी स्थापना सबसे पहले की गई थी? Which of the following had been established first ठीक है तो इसमें आप देखिए कि स्टैब्लिशमेंट किसकी पहली बार होती है। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ है, नौजवान भारत सभा है, बहिष्कृत हितकारिणी सभा है और परमहंस मंडली है। मॉडर्न हिस्ट्री वाला सेगमेंट हम लोग देख रहे हैं। और क्वेश्चन नंबर थर्ड का जो करेक्ट आंसर है वो डी हो जाएगा। इसमें स्थापना के वर्ष अगर आपको पता है तो आप क्रम से इसे अरेंज कर सकते हैं। फिलहाल जो सबसे पहले स्थापित हुआ था वो आप देख लीजिए, इसमें डी वाला हो जाएगा। समय देख लेते हैं, बहिष्कृत हितकारिणी का समय क्या है? 1924 है 1924। इसके बाद राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ यानी आरएसएस की बात करें तो ये 1925 का है, ये 25 यहाँ लिख लीजिए। और नौजवान भारत सभा का समय क्या है? ये 26 का है। लेकिन परमहंस मंडली को अगर आप देखें तो ये काफ़ी पहले की है, यानी अट्ठारह की है। तो यहाँ दूरी ज़्यादा है, आराम से आप गेस कर सकते थे। दिक्कत तब होती है जब विकल्प बहुत नज़दीकी होते हैं। इसके बाद आगे चलते हैं। प्रश्न संख्या चार, वेदांत कॉलेज और ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी? ये दोनों जो संस्थाएं हैं इनको किसने स्टैब्लिश किया था? तो यहाँ व्यक्तियों के नाम दिए, जैसे सुरेंद्रनाथ बनर्जी का नाम है, व्योमेश चंद्र बनर्जी है, आनंद मोहन बोस है, इस प्रकार से दिया है, और राजा राम मोहन राय भी है। बताइए। तो क्वेश्चन नंबर फोर, ये बहुत सिंपल क्वेश्चन है, डी वाला हो जाएगा, राजा राम मोहन राय। ठीक है, वेदांत कॉलेज और ब्रह्म समाज दोनों इन्हीं की उत्पत्ति का यहाँ पे परिणाम दिखाई देता है। इसके बाद आगे चलते हैं। देखिए अगले वाले प्रश्न में आपसे पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से विषम विकल्प का चयन कीजिए। ठीक है, तो विषम विकल्प इसमें से कौन सा है ये आपको देखना है। परमहंस मंडली ये बॉम्बे में स्टैब्लिश हुई थी, सर्वेंट इंडिया सोसाइटी भी वहीं पर हुई थी, ईस्ट इंडियन एसोसिएशन ये लंदन मतलब देश से बाहर हुई थी ऐसा इसमें दिया है, और प्रार्थना समाज की स्थापना बॉम्बे में हुई थी यानी महाराष्ट्र। तो आप बताइए कि इसमें से विषम कौन सा है। और इसे अगर आप देखें तो इसका बी वाला ऑड है। अब ये ऑड कैसे है आइए देखते हैं। परमहंस मंडली बॉम्बे, ठीक है, और सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी जिसे कि हमने यहाँ ऑड के तौर पे चुना है, ये बॉम्बे में स्टैब्लिश नहीं हुआ था बल्कि ये पुणे में हुआ था, तो ये गलत था, ठीक है, और गलत वाला हमें चुनना था। बाकी सभी सही है, जैसे ईस्ट इंडियन एसोसिएशन ये लंदन में है और प्रार्थना समाज बॉम्बे, मतलब इनकी स्टैब्लिशमेंट का जो वेन्यू है वो दिया हुआ है। अगले वाले प्रश्न को देखते हैं, यानी क्वेश्चन नंबर सिक्स। इसमें कहा गया कि when and where had Pandit Shiv Narayan Agnihotri founded the Dev Samaj. Brahmo Samaj, Prarthana Samaj, Dev Samaj, इन संस्थाओं के बारे में थोड़ा सा पढ़ कर जाइएगा। तो इसमें आप देखिए कहाँ पर और कब इसकी स्थापना की गई थी, ये बता दिया है कि देव समाज के संस्थापक कौन थे, ये शिव नारायण अग्निहोत्री थे, तो ये नाम भी आपको पता होना चाहिए। फिलहाल लाहौर दिया है, कराची दिया है और डेट दी हुई है जैसे 1887 है और 1886 है, आप इसमें से सेलेक्ट कीजिएगा। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो करेक्ट आंसर है वो ए हो जाएगा। देखिए लाहौर में स्टैब्लिश होता है, उस समय ये अभिन्न भारत का हिस्सा था और इसकी जो डेट है वो 1887 की है, इसे आपने देखा, ठीक है, ए वाला ऑप्शन हो जाएगा। इसके बाद अगले क्वेश्चन को देखते हैं। ये सब फैक्चुअल है, इसमें बहुत ज़्यादा डिटेल में जाने की आवश्यकता नहीं। अभिनव भारत सोसाइटी की स्थापना किसने की थी, व्यक्ति का नाम आपको बताना है और कब हुई थी वो बताना है। तो बताइए इसमें से कौन सा पेयर सही होगा। विनायक दामोदर सावरकर और 1905 है, ठीक है, 1905। श्री नारायण मल्हार जोशी हैं और 1904 है। इसके बाद विनायक दामोदर सावरकर फिर से आ गए हैं और 1904 है। इसी प्रकार से नारायण मल्हार जोशी हैं और 1905 है। बताइए अभिनव भारत सोसाइटी और इसकी इस्टेब्लिशमेंट होती है असल में 1904 में, ठीक है, 1904 में। और इसकी स्थापना करने वाले व्यक्ति को तो आप जानते ही हैं, विनायक दामोदर सावरकर। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, सी वाला। इसके बाद क्वेश्चन नंबर एट को देखते हैं। यहाँ आपको इनकरेक्ट ऑप्शन इसमें से सेलेक्ट करना है, मतलब ये लिस्ट जो दोनों दी हुई है, लिस्ट वन और लिस्ट टू, ये पहले से मैच है, कोई एक गलत हो गया है और वो गलत कौन सा है बताइए। यहाँ पर जो संस्थाएँ हैं या आप कह लीजिए कि सभाएँ हैं, उनकी स्थापना का वेन्यू दिया हुआ है। तो जितनी भी है, जैसे आत्मीय सभा है, तत्वबोधिनी है, धर्म सभा है, सेवा समिति है, सबका वेन्यू कलकत्ता में दे रखा है। आप देखकर बताइए गलत कौन सा है। तो इसका जो डी वाला है वो गलत है। सेवा समिति का जो वेन्यू है वो कलकत्ता नहीं होगा बल्कि इलाहाबाद होगा, यूपी में है, ठीक है। तो प्रयागराज अभी नाम हो गया है। सेवा समिति की जो स्थापना हुई थी वो इलाहाबाद में हुई थी। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन। इसमें से आपको ऑड ऑप्शन सेलेक्ट करना है। तो कुछ रिपोर्ट और कुछ इवेंट्स दिए हुए हैं जो कि हिस्टोरिकल हैं, ठीक है, मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री से बिलोंग करते हैं। तो हंटर कमेटी की रिपोर्ट पब्लिश होती है, ऐसा इसमें दिया है। जरा कमेंट बॉक्स में ये बताइएगा कि हंटर आयोग का गठन किस उद्देश्य से किया गया था। कोई भी कमेटी जब डेवलप की जाती है या उसे ऑर्गेनाइज किया जाता है तो उसके पीछे कोई मोटिव होता है, तो क्या था। अब यहाँ पर दिया हुआ है कि इसका प्रकाशन होता है 1922 में और चौरी चौरा कांड जो कि काफ़ी विभत्स था तो ये 1922 में होता है। इसके बाद कांग्रेस का नागपुर अधिवेशन ये 1922 में होता है और असहयोग आंदोलन भी शुरू होता है 1922 में, ऐसा इसमें दिया हुआ है। आपको इसमें से ऑड चुनना है, तो आप ये देखकर समझ रहे हैं कि बहुतों की डेट गलत दी हुई है। और नौवें क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो बी हो जाएगा। बी वाले को पहले चुन लेते हैं और फिर बात करते हैं आगे। चौरी चौरा कांड की जो डेट है ना ये सही है, ठीक, चार फरवरी 1922, पाँच फरवरी नहीं, पाँच फरवरी को तो ये न्यूज़ आती है कि मतलब ऐसा हो गया, लेकिन चार फरवरी 1922 की जो तारीख थी उसमें उग्र भीड़, ये गोरखपुर का चौरी चौरा नाम का स्थान है, वहाँ पे एक पुलिस थाने पर अटैक कर देती है। लोग इसमें एकदम से उग्र रहते हैं और वो पूरे थाने में आग लगा देते हैं और वहाँ जितने पुलिसकर्मी हैं वो जिंदा जलकर मारे जाते हैं। उसके बाद गांधी जी को एक मौका मिल जाता है, वैसे भी वो असहयोग आंदोलन को रद्द करने वाले थे, तो ये अच्छा अवसर था। वो कहते हैं कि अब ये जो आंदोलन है ये आगे नहीं जा सकता क्योंकि मेरे आदर्श यहाँ विलुप्त हो चुके हैं और हिंसा शुरू हो गई, ठीक है। असल में वो सविनय अवज्ञा शुरू करना चाहते थे, लेकिन उन्हें चांस ही नहीं मिल रहा था कि कैसे हम जनता से कहें कि ये वाला आंदोलन अब ड्रॉप करके नया वाला शुरू करते हैं, ठीक है। तो गांधी जी ने यहाँ पर अवसर तलाशा और जो असहयोग था उसको रद्द कर दिया। तो ये चीज़ें हम देख रहे हैं, इसमें 1922 की डेट सही है और 4 फरवरी की तारीख आप याद रखिएगा, 5 नहीं। फिलहाल बाकी जो है उनकी डेट गलत है। कैसे? तो हंटर कमेटी की जो रिपोर्ट है वो पब्लिश होती है 1920 में, यानी 1920 में। चौरी चौरा का सही है। नागपुर अधिवेशन की तारीख क्या है? तो कांग्रेस का जो नागपुर अधिवेशन है वो भी 1920 में होता है और असहयोग आंदोलन आरंभ होता है, ये तारीख जो है ये 1920 की है, 1922 तक तो वो खत्म हो जाता है। तो बाकी सभी गलत हैं, सिर्फ इसका जो चौरी चौरा है वही सही है। अगले वाले को देखते हैं, प्रश्न संख्या 10 को देखिए। इसमें कुछ फिर से पेयर दिए हुए हैं, जैसे लिस्ट है जैसे कि पहला गोलमेज सम्मेलन है, फ़र्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जिसे कहा जाता था। फिर इसके बाद सेकंड वाला गोलमेज सम्मेलन है। अब इसमें दिया है कि जो पहला गोलमेज सम्मेलन था उसमें गांधी जी ने भाग लिया था, ये दिया हुआ है। और द्वितीय जो गोलमेज सम्मेलन था उसमें कांग्रेस की ओर से कोई भी रिप्रेजेंटेटिव नहीं जाता है। और माउंटबेटन योजना जो होती है उसके परिणाम स्वरूप नेहरू जी को प्रधानमंत्री बनाया जाता है। अगस्त प्रस्ताव आता है, ये समय था लिनलिथगो का, मतलब ये वायसराय था उस समय। तो आप बताइए कि इसमें से सही कौन सा है, करेक्ट ऑप्शन आपको चूज करना है। तो इसका हो जाएगा डी वाला। ये जो अगस्त ऑफर है ना, ये लिनलिथगो के द्वारा दिया जाता है और ये भारत छोड़ो आंदोलन के समय तक रहता है। इतना ज़्यादा गांधी जी के आंदोलन से परेशान हो जाता है, कहता है कि गांधी जी सिर्फ अहिंसा के पुजारी बनने का प्रयास करते हैं, लेकिन असल में उनके आंदोलन राजनीतिक फिरौती हैं। तो नाक में दम किए रहते हैं गांधी जी अंग्रेजों के, ठीक है। अब यहाँ फिलहाल ऊपर वाले जो तीन हैं उनको देख लेते हैं। तो आप जानते हैं कि जो पहला गोलमेज सम्मेलन था उसमें कांग्रेस की ओर से कोई नहीं गया था और डॉक्टर बी आर अंबेडकर ये एकमात्र ऐसे व्यक्ति थे, हालाँकि और लोग भी थे लेकिन जो प्रतिष्ठित व्यक्ति थे उसमें अगर देखा जाए तो ये तीनों गोलमेज सम्मेलन में हिस्सा लिए थे, पहला, दूसरा और तीसरा। फिलहाल ये गांधी जी इसमें तो जाते नहीं है, दूसरे वाले में जाते हैं जब गांधी इरविन समझौता होता है, ठीक। तो दूसरे वाले गोलमेज सम्मेलन में इन्होंने भाग लिया था और इसका भी कोई निष्कर्ष नहीं निकलता है। अब यहाँ दे दिया है उल्टा कि दूसरे वाले में भाग ही नहीं लिया था। माउंटबेटन प्लान जो है इसका नतीजा क्या होता है, तो माउंटबेटन प्लान का पूरा परिणाम यहाँ देखिए, वो एक अलग चीज़ है। मूल रूप से भारत विभाजन के लिए लॉर्ड माउंटबेटन को भेजा गया था कि मतलब भारत में जो ये दंगे चल रहे हैं और अशांति फैल गई है तो उसमें बंटवारा करके निष्कर्ष निकाला जाए, देश का विभाजन ये मूल उद्देश्य था। नेहरू जी को यहाँ प्रधानमंत्री के तौर पे एक्सेप्ट किया जाता है जो अंतरिम गवर्नमेंट होती है उसके थ्रू। तो इसमें हमने देखा कि लास्ट वाला सिर्फ सही है, डी वाला, बाकी जितने हैं उनमें समस्या है। क्वेश्चन नंबर इलेवन को देखते हैं। यहाँ देखिए ये मध्यकालीन इतिहास का है, मतलब मेडिवल वाला। तो इसमें दीवान इस्तिहाक है, ये डिपार्टमेंट थे पहले के समय के, ठीक। दीवान मुस्तखराज है, दीवान अर्ज है और दीवान कोही है। तो आप बताइए कि ये जो इस्लामिक डिपार्टमेंट है इनका संबंध असल में किस चीज़ से है? जैसे पेंशन विभाग दिया है दीवान इस्तिहाक, इसमें सभी सही नहीं है, बाकी तीन गलत है, कोई एक सही है। दीवान इस्तिहाक का संबंध पेंशन विभाग से, मुस्तखराज का कृषि विभाग से, जो दीवान अर्ज है वो वित्त विभाग से जुड़ा हुआ, मतलब वित्त विभाग ही था असल में, और दीवान कोही ये सैन्य विभाग था। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन का जो राइट आंसर है वो ए हो जाएगा। दीवान इस्तिहाक जो दिया है वही एकमात्र सही है। ये पेंशन डिपार्टमेंट था, मतलब पेंशन आदि की देखरेख का काम करता था, बाकी जितने हैं वो सब गलत है। मुस्तखराज जो है वो वित्त विभाग था और दीवान अर्ज ये सैन्य विभाग था, जबकि दीवान कोही ये कृषि विभाग था। इस प्रकार से हमने देखा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, गलत विकल्प का आपको चयन करना है और ये अकबर के जो महत्वपूर्ण कार्य थे उससे जुड़े हुए यहाँ तथ्य दे रखे हैं। जैसे कि उसने दास प्रथा का अंत कर दिया था और वो जो डेट थी वो पंद्रह सौ बासठ की थी, ठीक। पानीपत का जब दूसरा युद्ध होता है उसके बाद अकबर की सत्ता स्थापित होती है, तो यहाँ पर उसके बाद उसने बहुत सारे सुधार वाले काम किए, ऐसा दिया हुआ है। अब ये दास प्रथा का अंत होता है पंद्रह सौ बासठ में। तीर्थ यात्रा पर जो टैक्स लगता था उसको एबॉलिश कर दिया जाता है और वो डेट थी फिफ्टीन सिक्सटी थ्री यानी पंद्रह सौ तिरसठ। जजिया कर जो था ये गैर जो मुसलमान होते थे उनके ऊपर लगता था पंद्रह सौ पैंसठ, ठीक। और इबादत खाने की स्थापना होती है पंद्रह सौ पचहत्तर। शुरुआत में यहाँ पर सिर्फ एक धर्म विशेष के लोगों को ही परमिशन होती है, बाद में अन्य धर्मों का भी समावेश होता है। तो आप बताइए कि इसमें से गलत कौन सा है।
क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का जो करेक्ट आंसर है वो सी हो जाएगा। जजिया टैक्स वाला इसमें रॉन्ग है। जजिया कर को समाप्त किया जाता है पंद्रह सौ पैंसठ में नहीं बल्कि पंद्रह सौ चौंसठ में। बाकी जितने हैं वो सही है। दास प्रथा वाला पंद्रह सौ बासठ होगा, बाकी जितने हैं वो ठीक है, तो उसको देखने की जरूरत नहीं है। हाँ, डेट याद रखिएगा। इसके बाद आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, यहाँ कहा गया कि select the correct option among the following related to the session of Indian National Congress. भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के जितने भी अधिवेशन हुए हैं वो सभी इंपॉर्टेंट हैं, और जहाँ पर कोई महत्वपूर्ण डिसीजन लिया गया या कोई राष्ट्रगान या राष्ट्रगीत गाया गया पहली बार, या कोई यूनिक अध्यक्ष वहाँ चुना गया, जैसे पहली बार कोई महिला अध्यक्ष बनी, यहाँ आप देखते हैं कि एनी बेसेंट जो है वो पहली महिला अध्यक्ष होती हैं और पहली भारतीय महिला अध्यक्ष जो है वो श्रीमती सरोजनी नायडू होती हैं। इसी प्रकार से यूरोपीय कोई बनता है, तो ये सब चीज़ें आपको पता होनी चाहिए कहाँ पर कौन सा आयोजित होता है। अब इसमें आप देखिए तो पहला अधिवेशन जो है इसका वेन्यू दिया हुआ है। अब इसमें जितने हैं सब गलत हैं, कोई एक सही है। पहले अधिवेशन का वेन्यू दिया है इलाहाबाद, दूसरा वाला कलकत्ता में होता है, तीसरा वाला बंबई में होता है और चौथा वाला मद्रास में होता है, ऐसा दिया हुआ है। तो देखिए इसका जो गलत है वो सभी है, बी वाला इसमें सही है। बी वाले में ये कहा गया है कि दूसरा वाला अधिवेशन जो है वो कलकत्ता में होता है, ये सही बात है। असल में जब कांग्रेस की स्थापना होती है तो उसके बाद ये निर्णय लिया जाता है कि कलकत्ता में ही पहला अधिवेशन होगा। बंगाल उस समय क्रांतिकारी गतिविधियों का केंद्र रहता है, ठीक, लेकिन उस समय कलकत्ता वाला क्षेत्र ये महामारी की चपेट में था, पूरा बंगाल ये भीषण अकाल और महामारी से जूझ रहा था, तो वहाँ ये आयोजित करना सुरक्षित नहीं था या उचित नहीं दिखाई दे रहा था, तो इसलिए इसको मजबूरन बंबई में करवाना पड़ता है। जो पहला अधिवेशन था उसको बंबई में करवाना पड़ता है, लेकिन अगली बार जो अगला अधिवेशन होता है वो कलकत्ता में हो जाता है। बाकी जितने हैं वो सही। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, यहाँ पर कुछ आयोग यानी जो कमीशन हैं उनके नाम दिए हैं और इनकी डेट दी हुई है। तो यहाँ गलत विकल्प कौन सा है बस यही आपको देखना है, यानी तीन सही है कोई एक गलत है। तो आप देखें कि इसमें विटले आयोग जो है वो 1928 का है, ठीक है, सही दिया है। लिंडसे आयोग या लिंडसे कमीशन आप इसे कह लीजिए, ये जितने भी नाम आप देख रहे हैं ना, जैसे विटले है, लिंडसे है, ये व्यक्तियों के नाम है जो कि इस कमीशन के हेड हुआ करते थे। तो लिंडसे आयोग का जो गठन है वो 1929 में होता है, ये भी परफेक्ट है। क्रिप्स आयोग या क्रिप्स कमीशन आप देख लीजिए, ये 1942 का है, वो भी सही दिया है। लेकिन कैबिनेट मिशन को जरा देखिए, यहाँ सफेद झूठ दिखाई दे रहा है ना, 1946 होता है। कैबिनेट मिशन प्लान आता है भारत में 1946 में। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, तीन ही मेंबर भी इसमें रहते हैं, ज़्यादा नहीं रहते हैं। पंद्रहवें प्रश्न में आपसे पूछा गया कि which of the following newspaper had not been publish from Calcutta. Calcutta चूंकि क्रांतिकारी गतिविधियों का केंद्र था तो वहां से बहुत सी बहुभाषी पत्र पत्रिकाएं, मतलब बांग्ला, हिंदी और अंग्रेजी के जो पत्र हैं वो निकला करते थे। तो इसमें आप देखिए कौन सा कलकत्ता से पब्लिश नहीं होता था, बस यही आपको सेलेक्ट करना है। तो हिंदू पैट्रियट है, इसके अलावा इंडियन हेराल्ड है, सोम प्रकाश है और इंडियन मिरर है। तो क्वेश्चन नंबर 15 का जो राइट आंसर है वो बी हो जाएगा। इंडियन हेराल्ड का पब्लिकेशन कलकत्ता से नहीं होता था, बाकी जितने हैं वो कलकत्ता से पब्लिश होते थे। तो इंडियन हेराल्ड जो है ये मद्रास से निकलता था, इसका जो वेन्यू है वो मद्रास है, इसे याद रखिएगा। इसके बाद आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 16। यहाँ कहा गया कि select the correct option among the following. Harike lake जो है ये हिमाचल प्रदेश में है, कांजली लेक जो है ये हरियाणा में है, बड़खल पंजाब में है और ब्रह्म सरोवर झील जो है ये हरियाणा में है, ऐसा दिया है। अब इसमें सब गलत है, कोई एक सही है वही आपको खोजना है।
तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का डी वाला ही सही है, ब्रह्म सरोवर झील की जो लोकेशन है वो हरियाणा में है, बाकी जितने हैं वो गलत है। हरियाणा से संबंधित जो स्थान है या इस प्रकार की लेक्स वगैरह हैं वो आपको अच्छे से पता होनी चाहिए, क्योंकि जिस स्टेट का आप एग्जाम देने जा रहे हैं उसके बारे में इंफॉर्मेशन आपके पास अनिवार्य रूप से होनी चाहिए, तभी आप परीक्षा में बेहतर कर पाएंगे। बाकी सभी गलत है। जैसे हरिके लेक को आप देखिए, ये पंजाब में है, इसकी लोकेशन कहाँ पे है? पंजाब में है। कांजली की लोकेशन भी पंजाब में ही है और बड़खल की लोकेशन है हरियाणा में। यहाँ देख लीजिए बड़खल भी जो है वो हरियाणा में। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, इसमें कहा गया कि select the odd option among the following. तो बरकाना जलप्रपात या बरकाना फॉल्स ये शिमोगा जिले में पड़ता है और जोग फाल जो जोग जलप्रपात है ये भी शिमोगा में है। इसके बाद कुडुम कुडुमारी जो दिया हुआ है ये भी शिमोगा डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है और कुंचिकल ये भी शिमोगा में है। तो आप बताइए कि इसमें से ऑड कौन सा है। देखिए इसका सी वाला ऑड हो जाएगा। असल में यहाँ जो शिमोगा जिला आप देख रहे हैं ना, ये कर्नाटक राज्य में पड़ता है, कर्नाटक राज्य का एक डिस्ट्रिक्ट है। तो बरकाना जलप्रपात वहीं पर है, शिमोगा में है। जोग भी वहीं पर है, जिला जिला जो है यहाँ है वो शिमोगा हो जाएगा और जो प्रदेश है वो कर्नाटक हो जाएगा। कुंचिकल जलप्रपात वो भी शिमोगा में है, लेकिन ये जो कुडुमारी आप देख रहे हैं ये उडुपी जिले में है, है कर्नाटक में ही, लेकिन जो डिस्ट्रिक्ट है वो डिफरेंट है। कुंचिकल को आप देख रहे हैं, ये सब सही है, लेकिन कुडुमारी वाला जो है ये वाला, इसकी लोकेशन कहाँ पे होगी, ये उडुपी जिला हो जाएगा। इसके बाद आगे चलते हैं, अगले वाले को देखते हैं। प्रश्न संख्या अट्ठारह, यहाँ स्थान दिया है और पोर्ट दिया है, तो लोकेशन को आप पोर्ट से मिलाकर देखिए, इसमें से गलत कौन सा है बस यही बताना है। तो तीन सही होंगे, एक गलत होगा। चलिए इसका अंग्रेजी वर्जन देख लेते हैं यहाँ पे। तो वेस्टर्न कोस्ट ये कांडला, ठीक है, मतलब कांडला पोर्ट जो है ये वेस्टर्न कोस्ट पे है। इसके बाद मंगलोर पोर्ट जो है ये वेस्टर्न कोस्ट पे है और मरमू गोवा जो है वो भी वेस्टर्न कोस्ट पे ही है और इसके अलावा पोर्ट ब्लेयर है तो ये भी वहीं पर है। बताइए इसमें से गलत कौन सा है। तो डी वाला गलत है, वेस्टर्न कोस्ट पे ये जो पोर्ट ब्लेयर दे रखा है ये सही नहीं है, बंगाल की खाड़ी इसकी लोकेशन हो जाएगी, तो पूर्वी इलाका है, यहाँ वेस्ट दे दिया है, तो डी वाला गलत है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं। अब यहाँ जी आई टैग वाला क्वेश्चन है और ये अच्छा है क्योंकि जी आई टैग जितने भी नए नए आते हैं वो सभी इंपॉर्टेंट होते हैं। तो कंधमाल हल्दी ये आंध्र प्रदेश की है, मतलब आंध्र प्रदेश को कंधमाल हल्दी एक स्पेशल यहाँ पे हल्दी होती है, तो इसके लिए जी आई टैग मिला हुआ है। और पांडम ये मिजोरम का है, जबकि न्योगोते खैरहो ये मेघालय का है और हमाराम ये सिक्किम का है। इन सबको मतलब राज्यों को जीआई टैग इस उत्पाद के लिए मिला हुआ है। तो क्वेश्चन नंबर 19 का जो करेक्ट आंसर है वो इसमें बी वाला हो जाएगा। सही विकल्प हमें खोजना था। जीआई टैग 2019-2020 की जो सूची है उसकी बात की जा रही है, तो इसका बी वाला सही है, पांडम मिजोरम, ठीक है। बाकी कंधमाल हल्दी आप जानते हैं कि आंध्र की नहीं ओडिशा की है, बहुत बार चर्चा में थी। और न्योगे खेरहो जो है ये मिजोरम का है, यहाँ मेघालय दे रखा है। और हमाराम जो है एक तरह का हस्तशिल्प है, ठीक है, हाथ से बनाया हुआ काम है, तो ये मिजोरम का है। इस प्रकार से हमने देखा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, निम्नलिखित में से सही विकल्प का आपको चयन करना है। भारतीय राज्य और जीआई टैग, मतलब किस राज्य को किस चीज़ के लिए जीआई टैग मिला है वो यहाँ दे रखा है। अब इसमें समस्या यह है कि तीन गलत हैं और कोई एक ही सही है, तो जो सही वाला है वही आपको खोजना है। यहाँ दिया है गुजरात राज्य की, गुजरात राज्य को जीआई टैग मिला है तंगलिया शॉल के लिए में, ठीक है। तंगलिया शॉल एक प्रकार का ओढ़ने वाला दुशाला होता है। और ओडिशा को मिला हुआ है सोहराई खोवर पेंटिंग के लिए जीआई टैग। इसके बाद केरल राज्य की कसूती कढ़ाई है और कर्नाटक राज्य की कुथमपल्ली साड़ी। बताइए कि इसमें से सही कौन सा है। तो इसका ए वाला हो जाएगा, गुजरात का तंगलिया शॉल एकदम परफेक्ट है, ऊपर वाला जो जीआई टैग प्राप्त है, बाकी जितने हैं वो गलत हैं। मतलब झारखंड का है सोहराई खोवर, ठीक, यहाँ पे ओडिशा दे दिया है। और कर्नाटक की है कसूती कढ़ाई, जबकि केरल की है कुथमपल्ली साड़ी, तो यहाँ आपस में इंटरचेंज हो गया है। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, निम्नलिखित में से भारत का कौन सा राज्य म्यांमार की सीमा को स्पर्श नहीं करता है? और निम्नलिखित में से भारत का कौन सा राज्य भूटान की सीमा को स्पर्श नहीं करता है? जितने भी हमारे पड़ोसी राज्य हैं उनसे जुड़े हुए राज्यों के, मतलब पड़ोसी राज्यों का मतलब यहाँ पड़ोसी देशों से है, तो वो जो पड़ोसी हैं उनसे हमारे जुड़ने वाले राज्य जहाँ पे बॉर्डर शेयर होता है वो सब आपको पता होना चाहिए। तो नागालैंड और असम दिया है, मेघालय और मणिपुर दिया है, मिजोरम और पश्चिम बंगाल दिया है, मणिपुर और सिक्किम दिया है। बताइए कि इसमें से कौन से राज्य जो है वो स्पर्श नहीं करते हैं, मतलब एक म्यांमार को स्पर्श नहीं करता है और दूसरा भूटान को स्पर्श नहीं करता है। इसका अंग्रेजी वर्जन आप यहाँ देख रहे हैं। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, मेघालय और मणिपुर। ये जो बी वाला है ना ये सही है, मतलब म्यांमार की सीमा को स्पर्श करने वाले जो हमारे भारतीय राज्य हैं उसमें अरुणाचल आता है, नागालैंड आता है, मिजोरम आता है और मणिपुर आता है, ठीक, लेकिन मेघालय नहीं आता है। और भूटान की सीमा को स्पर्श करने वाले जो भारतीय राज्य हैं उसमें वेस्ट बंगाल तो सबसे पहले है, उसके अलावा सिक्किम, अरुणाचल और असम है। तो इस प्रकार से हमने बी वाले को चुना। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू को देखते हैं। यहाँ गलत विकल्प का आपको चयन करना है, तो select the incorrect option. India share its border line with Nepal, और नेपाल के साथ जो हम बॉर्डर शेयर करते हैं वो सत्रह सौ इक्यावन किलोमीटर लंबा है, जबकि म्यांमार के साथ जो बॉर्डर हम शेयर करते हैं वो सोलह सौ तिरालीस किलोमीटर लंबा है। और जो जो बॉर्डर हम अपना चाइना के साथ शेयर करते हैं वो तीन हज़ार चार सौ अट्ठासी किलोमीटर लंबा है, जबकि भूटान के साथ जो हमारी बॉर्डर लाइन है वो छोटी है, मात्र छः सौ छियानवे किलोमीटर की है। तो इसमें इनकरेक्ट ऑप्शन कौन सा है ये आपको बताना है। प्रश्न आप देख रहे हैं, इसका हो जाएगा डी वाला। गलत इसमें ये नीचे वाला है, बाकी जितने ऊपर के हैं वो ठीक ठाक हैं, उसमें कोई समस्या नहीं। नीचे वाले में समस्या ये है कि थोड़ा सा यहाँ डिजिट का फर्क है, छः सौ निन्यानवे है, जो सीमा साझा का यहाँ मामला है ना, लेंथ कितनी है, छः सौ निन्यानवे है, तो ये हमने देखा। बाकी सभी सही है तो उनको भी आप ध्यान दीजिएगा। इसके बाद आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री को देखिए। कावेरी नदी पर निम्नलिखित में से किन दो बांधों का निर्माण किया गया है? दो डैम है जो कि कावेरी रिवर पर है, तो ये उल्टा भी पूछ सकता है, बांधों का नाम देके पूछेगा कि बताइए कौन सी नदी पर बना हुआ है, ऐसे भी प्रश्न आ सकता है। तो प्रश्न में जो पूछा जाता है उस वाक्य को भी ध्यान में रखना चाहिए। फिलहाल यहाँ दिया हुआ है मेट्टूर डैम और मैथन, इसके अलावा मेट्टूर और कृष्णराज सागर है, नागार्जुन और मैथन है, नागार्जुन और कृष्णराज सागर है। बताइए इसमें से कौन से दो डैम है?
तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो बी हो जाएगा। मेट्टूर बांध और कृष्णराज सागर बांध, ये दोनों जो है ना ये सही है। मेट्टूर बांध ये भी कावेरी पर है और दूसरा वाला जो आप देख रहे हैं वो भी कावेरी पर है, तो बी वाले को हमने चुना। आगे चलते क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, निम्नलिखित में से किस नदी प्रणाली की लंबाई भारत में सबसे ज़्यादा है? भारत में सबसे ज़्यादा है, ये नहीं पूछ रहा है कि कौन सी सबसे लंबी है। तो यमुना नदी तंत्र है, नर्मदा है, तापी है और गोदावरी है। यहाँ अगर गंगा दिया होता तो एक अलग बात होती, लेकिन विकल्प जो दिया है उसके आधार पर आपको आंसर देना है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का जो राइट आंसर है वो डी हो जाएगा। डी वाले को पहले चुन लीजिए, गोदावरी जिसे कि दक्षिण भारत की गंगा या वृद्ध गंगा कहा जाता है, तो दक्षिण भारत में इसे गंगा के समान मान्यता प्राप्त है। अब इसमें यमुना नदी प्रणाली की जो पूरी लंबाई है, यहाँ प्रणाली का मतलब ये नहीं कि उस नदी की लंबाई दी जा रही है, उसका पूरा बेसिन एरिया जितना भी उसका जलग्रहण क्षेत्र है वो सब इसमें आता है। तो सत, ये तेरह सौ छिहत्तर किलोमीटर है टोटल। इसकी जो तंत्र गया है ना, मतलब पूरा गंगा में मिलने से पहले जितना भी इसकी लेंथ है वो तेरह सौ छिहत्तर है। जबकि नर्मदा नदी तंत्र को अगर देखें तो वो तेरह सौ बारह किलोमीटर का ही है। तापी वाला जो है वो सात सौ चौबीस काफ़ी छोटा है, लेकिन गोदावरी का कितना है, ये चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर है। कितना है? चौदह सौ पैंसठ, इतना। इसके बाद आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव। यहाँ पर कुछ डेट दी हुई है और उस डेट पर सेलिब्रेट किए जाने वाले दिवस दिए हुए हैं। तो ऐसे प्रश्न आते हैं। दो फरवरी को जो वेटलैंड डे है वो सेलिब्रेट किया जाता है, मतलब आर्द्र भूमियों का जो रामसर कन्वेंशन है वो इसी तारीख पर हुआ था, तो इसीलिए ये आर्द्र भूमि दिवस मनाया जाता है जागरूकता के उद्देश्य से। तेईस मार्च को मेट्रोलॉजिकल डे, ये वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल डे है, इसको ऑर्गेनाइज किया गया। और तेरह अप्रैल को वर्ल्ड हेरिटेज डे, जबकि बारह मई को वर्ल्ड माइग्रेटरी बर्ड डे, मतलब प्रवासी पक्षियों के ऊपर एक अंतर्राष्ट्रीय दिवस बना दिया गया। तो आप बताइए इसमें से गलत कौन सा है? इसका सी वाला हो जाएगा, ठीक है। सी वाले को चुन चुन लीजिए। इसमें देखिए तेरह अप्रैल विश्व विरासत दिवस जो दिया है ना वो सही नहीं है, अट्ठारह अप्रैल होगा, अप्रैल ही है लेकिन अट्ठारह होगा, तो तारीख टू बी एग्जैक्ट आपको पता होनी चाहिए। बाकी जितने हैं वो सही हैं, तो उन तारीखों को भी देख लीजिएगा, ये नहीं कि सही वाले को ही देखकर खुश हो जाएं, ये वाले जो है ना इनको देख लेते हैं। इसके बाद आगे चलें ट्वेंटी सिक्स को देखिए, यहाँ कहा जा रहा है कि select the incorrect option among the following related to national calendar of India, ठीक है। तो यहाँ बैशाख का महीना जो है, जो हिंदी महीने होते हैं उसमें भी बारह महीने होते हैं, जैसे जनवरी से लेकर दिसंबर तक हम लोग अंग्रेजी कैलेंडर का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन चैत्र से शुरू होता है जो महीनों का क्रम है, जैसे जनवरी पहला महीना होता है ना, वैसे ही चैत्र जो नवरात्र पड़ता है, वासंतिक नवरात्र, वहाँ से नए साल की जो हिंदी या हिंदू नववर्ष है वो शुरू होता है, तो वो चैत्र का महीना होता है। उसके बाद वैशाख, फिर ज्येष्ठ, फिर आषाढ़, फिर सावन। सावन इस समय चल रहा था, अभी रक्षाबंधन के दिन पूर्णिमा थी तो समाप्त हो गया। आज से भाद्रपद शुरू हो रहा है, मतलब जिस दिन ये वीडियो रिकॉर्ड किया जा रहा है उस दिन से, ठीक है। तो भादो, उसके बाद क्वार जिसे कि अश्विन कहा जाता है, उसके बाद कार्तिक का महीना होता है, और उसके बाद फिर अगहन, पूस, फाल्गुन ये सब आते हैं। तो फाल्गुन जो है वो अंतिम महीना होता है, ये हमने देखा। अब इसमें आपको देखना है कि वो किस अंग्रेजी महीने से मैच करते हैं मौसम के हिसाब से। तो वैशाख का महीना जो है वो अप्रैल मई का महीना होता है, ऐसा इसमें दिया हुआ है।
ज्येष्ठ का महीना जो है ये मई जून होता है। अब यहाँ दिया है भद्रा। अब ये भद्रा क्या चीज़ है, आइए देखते हैं पहले। अगस्त और सितंबर दिया है और कार्तिक का महीना जो है ये सितंबर अक्टूबर दिया है। तो आप बताइए कि इसमें से गलत कौन सा है? राष्ट्रीय कैलेंडर से जुड़ा हुआ जो मामला है, यहाँ पर गलत आपका डी वाला है, जो कार्तिक का दिया है ना सितंबर अक्टूबर। इसमें आप देखें वैशाख का महीना अप्रैल मई ठीक ठाक है। अब ये एकदम एग्जैक्ट नहीं है कि वही डेट हो जाएगी, लेकिन फिर भी एक रेंज बताई जा रही है। ज्येष्ठ का महीना मई जून वाला होता है, खूब गर्मी एकदम पड़ती है। और भाद्रपद जो है ये अगस्त सितंबर में होता है। ये भद्रा नहीं है, भद्रा तो एक तिथि हो जाएगी जिसमें कोई शुभ काम नहीं किया जाता है, पनौती होती है। <laughs> ठीक है, तो ये भद्रा नहीं भाद्रपद है, भादो भी इसको कहा जाता है। कहते हैं ना सावन भादो उमड़ पड़ा है, यानी खूब जमकर बरसात होती है। तो ये जो महीना है ये अगस्त सितंबर नहीं होता है, यहाँ आप देख रहे हैं, या अगस्त सितंबर ही होता है, बताइए। अरे इसमें सोचने की क्या बात है, ये बेशक अगस्त सितंबर होता है, इसी समय तो बारिश होती है, सावन के महीने में फुहारें पड़ती हैं और भादों में एकदम भगवान जी उड़ेल उड़ेल कर बरसते हैं। तो ये सही है, जो कार्तिक वाला दिया है ना वो गलत दिया है, सितंबर अक्टूबर नहीं होता है बल्कि अक्टूबर नवंबर होता है। तो यहाँ जो डी वाला है वही गलत है, अक्टूबर नवंबर होता है, उसको ध्यान दीजिएगा, डी वाले को हम लोग यहाँ मार्क कर लेते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन को देखते हैं। ट्वेंटी सेवन में आपसे कहा गया कि the national flag of India was design by Pingali Venkayya. ये ध्यान दीजिएगा, ये बता दिया गया है तो पूछा जा सकता है कि डिजाइन किसने किया था। He was an Indian freedom fighter from which of the following state of India, इतना पूछा गया कि वो किस राज्य से संबंधित थे। और when was the national flag of India accepted, तो आप बताइए इसमें डेट आपको बतानी है और प्रदेश का नाम बताना है। तो तमिलनाडु और 22 जुलाई 1947 है। इसी प्रकार से आंध्र और 1947 की डेट दी हुई है और तमिलनाडु और आंध्र फिर से आ गए हैं, 23 जुलाई की तारीख दी। तो इसका हो जाएगा बी वाला। ठीक, बी वाले का मतलब क्या हुआ, ये आंध्र से संबंधित थे, आंध्र प्रदेश से इनका कनेक्शन था और इन्होंने जो राष्ट्रीय ध्वज है, वर्तमान का हमारा राष्ट्रीय ध्वज है, उसको डिजाइन किया था। झंडे में बहुत सारे परिवर्तन हुए, पहले चरखा रहता था, वहां पे अशोक चक्र डाल दिया गया। और ये एक फ्रीडम फाइटर थे, इसमें कोई डाउट नहीं है। ठीक, आंध्र प्रदेश के रहने वाले थे और 22 जुलाई 1947 को राष्ट्रीय ध्वज के रूप में इसे एक्सेप्ट किया गया। इसके बाद आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 28। यहाँ पर आपको गलत की तलाश करनी है। Select the incorrect option among the following. तो जो पीकॉक यानी मोर है, इसको 1961 में राष्ट्रीय पक्षी घोषित किया गया और जनगण मन यानी हमारा जो राष्ट्रगान है उसे 24 जनवरी 1950 को भारत के राष्ट्रगान के रूप में घोषित किया गया। तो आप बताइए कि इसमें से रॉन्ग इन्फॉर्मेशन कौन सा स्टेटमेंट दे रहा है। यहाँ ऐसा भी विकल्प है कि सभी सही है। अगर आप सी वाले को चुनेंगे तो दोनों गलत हो जाएंगे। देखिए क्वेश्चन नंबर 28 का ए वाला सही है, केवल पहला, यहाँ जो मोर को राष्ट्रीय पक्षी की मान्यता मिली है वही वाला जो स्टेटमेंट है वो इसमें रॉन्ग है। बाकी जो जनगण मन का डेट दिया है ना वो सही है, तो इसको भी आप दिमाग में रखेंगे। उन्नीस में मोर को भारत का राष्ट्रीय पक्षी घोषित किया गया था, यहाँ इकसठ दिया है, तिरसठ हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 29 में चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा पुल या सेतु आप कह लीजिए लंबाई में सबसे छोटा है? तो यहाँ राज्य का नाम भी दिया हुआ है, ठीक, तो ये इंफॉर्मेशन के तौर पे दिया हुआ है कि कौन सा पुल ये किस राज्य में। मुंगेर गंगा पुल बिहार, चहलाली या चहलारी पुल, ये घाट पुल है असल में, घाट पर बना हुआ है, तो ये उत्तर प्रदेश में है ऐसा दिया है। और कोलिया भोमोरा सेतु जो है ये असम का है और महात्मा गांधी सेतु ये बिहार का है। तो लोकेशन आपको नहीं देखनी है, बस ये बताना है कि छोटा कौन सा है। देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन का सी वाला हो जाएगा। इनकी लेंथ वैसे तो रट्टा नहीं मारना है, सी वाले को पहले चुन लीजिए। कोलिया भोमोरा मुंगेर वाला जो पुल है ये बिहार राज्य में है, ठीक है, और तीन दशमलव सात पाँच किलोमीटर नियर अबाउट इसकी लेंथ है। चहलारी पुल जो है ये यूपी में है, ये घाट पुल है और तीन दशमलव दो पाँच किलोमीटर थोड़ा ही कम है पिछले वाले से। कोलिया भोमोरा की जो लेंथ है ये असम राज्य में है, तीन दशमलव जीरो एक किलोमीटर है। और महात्मा गांधी सेतु इसमें सबसे बड़ा है, सबसे छोटा तो हमने ये वाला चुना, ये सबसे बड़ा है, इसकी जो लेंथ है वो कितनी है, पाँच दशमलव सात पाँच किलोमीटर है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी को देखते हैं। यहाँ आपसे पूछा गया, ये ज्योग्राफी का क्वेश्चन है कि which of the following mountain has the shortest height. यहाँ मीटर में हाइट आपको दी हुई है, मतलब हाइट दी नहीं है वो आपको देखनी है। तो शॉर्टेस्ट हाइट किसकी है, धौलागिरी की है या मनसालू की है या अन्नपूर्णा पर्वत की है या शीश पंगमा की है। जो माउंटेन्स यहाँ दिए हुए हैं उसमें से सबसे छोटा आपको खोजना है। तो तीसवें का जो राइट आंसर है वो डी हो जाएगा, मतलब इसमें लंबाई को आप देख लीजिए, शीश पंगमा सबसे छोटा है, धौलागिरी की लंबाई करीब आठ हज़ार एक सौ सड़सठ मीटर है। इन पर्वतों की ऊंचाई में परिवर्तन होता रहता है, यहाँ लंबाई नहीं ऊंचाई होगा, माफ़ कीजिएगा थोड़ा सा प्रोनाउंसिएशन का फर्क हो गया। लंबाई का मतलब तो पूरी रेंज आ जाएगी ना उसमें, यहाँ पीक की ऊंचाई पूछी जा रही है। तो हिमालय की ऊंचाई में लगातार बदलाव हो रहा है, तो इसीलिए लगभग शब्द यहाँ जुड़ा रहता है। इसके बाद मनसालू जो है वो करीब आठ हज़ार एक सौ तिरसठ है, अन्नपूर्णा थोड़ा सा छोटा है, ये आठ हज़ार इक्यानवे है, शीश पंगमा ये और छोटा है, इसका आठ हज़ार सत्ताईस मीटर पूरा टोटल जो लंबाई है वो देखी जाती है। इसके बाद आगे चलते हैं, मतलब यहाँ हाइट की बात हो रही है। देखिए which of the following term is not use in the sport of golf, मतलब गोल्फ में किस शब्द का इस्तेमाल नहीं किया जाता है ये आपको बताना है। खेलों से जुड़े हुए शब्द पूछे जा सकते हैं और हरियाणा खेलों का राज्य है, ठीक है, यहाँ से बहुत उम्दा खिलाड़ी पैदा होते हैं और उदाहरण देने की आवश्यकता नहीं है, आप सभी जानते हैं, तो गौरवशाली बात है ये। और शॉर्ट पुल यहाँ दिया है, बॉल मार्क दिया है, डॉग लेग दिया हुआ है और क्लॉ ग्रिप दिया हुआ है। बताइए इसमें से कौन सा इस्तेमाल नहीं किया जाता है, शब्द दिए हुए हैं। तो थर्टी वन का ए हो जाएगा। देखिए इसमें पहला वाला जो शॉर्ट पुट है इसका संबंध किससे है, एथलेटिक्स से है, ये एथलेटिक्स से जुड़ा हुआ है। बाकी जितने भी शब्द हैं उनका संबंध गोल्फ से है। बॉल मार्क है, डॉग लेग है और क्लॉ ग्रिप है। Next question number thirty two, IPL 2020 के विजेता थे मुंबई इंडियंस, मतलब टीम के तौर पे, और आईपीएल 2019 जो है उसके विजेता टीम थी मुंबई इंडियंस। 2018 में भी मुंबई इंडियंस ही जीती थी और 2017 में भी वही जीती थी। तो आप बताइए कि ये आईपीएल सीरीज में विजेताओं का जो नाम दिया है इसमें से ऑड कौन सा है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो सी हो जाएगा, ठीक, क्योंकि बाकी जितने हैं उनको तो मुंबई इंडियंस ने जीता था, लेकिन इसमें से एकमात्र वही है जिसे कि चेन्नई सुपर किंग्स ने जीता था। तो इसका हो जाएगा विनर ऑफ आईपीएल 2018 मुंबई इंडियंस नहीं होगा बल्कि यहाँ पर चेन्नई सुपर किंग्स हो जाएगा। इसके बाद आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या 33, देश का नाम और कैपिटल दिया हुआ है। बहरीन की राजधानी वियंतियाने है, ऐसा इसमें दिया है। इसके बाद साइप्रस की राजधानी निकोसिया है, इसे आप थोड़ा बड़ा करके देख सकते हैं। किर्गिस्तान की राजधानी मनामा है और लाओस की राजधानी बिश्केक है। तो आप बताइए कि इसमें से सही कौन सा है? तीन गलत है और एक सही है।
तो इसका जो राइट आंसर है वो बी हो जाएगा। बी को पहले मार्क कर लीजिए, ये वाला साइप्रस, बाकी जितने हैं वो गलत हैं। बहरीन की राजधानी मनामा है और साइप्रस का आपने निकोसिया देख ही लिया है तो वो ठीक है। इसके अलावा किर्गिस्तान की राजधानी बिश्केक है, किर्गिस्तान जो है इसकी राजधानी बिश्केक है और लाओस की राजधानी वियंतियाने है, आप इसे याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या चौंतीस, देश का नाम और करेंसी का नाम दिया हुआ है तो फैक्चुअल डाटा पूछा जा सकता है, वो दिया हुआ है। अर्जेंटीना की करेंसी है पेसो, बोत्सवाना में चलता है पुला, पापुआ न्यू गिनी में किना चलता है और इरिथ्रिया जो है वहाँ पे बिर नाम की जो करेंसी है वो चलती है। अच्छे अच्छे नाम है। तो आप बताइए कि इसमें से इनकरेक्ट यानी गलत कौन सा है? तीन सही है और कोई एक गलत है, और वो कौन सा है? तो इसका डी वाला हो जाएगा। डी वाले को पहले चुन लेते हैं। इरिथ्रिया का जो बिर दिया है वो गलत दिया है। यहाँ अर्जेंटीना का पेसो है, ठीक है, बोत्सवाना का पुला है, पापुआ न्यू गिनी का किना है, लेकिन इथोपिया का होता है, यहाँ देखिए इरिथ्रिया दिया हुआ है ना, तो इथोपिया की बिर है, ठीक है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं। अगले वाले में यानी पैंतीसवें में आपसे पूछा जा रहा है कि कौन सा दक्षिण अमेरिकी देश नहीं है, ठीक है, साउथ अमेरिका वाला जो पूरा पोर्शन है उसमें कौन सा देश नहीं आता है। और साथ में ये भी पूछा गया है कि which of the following country is not an European country, मतलब वो यूरोप से संबंधित नहीं है। तो उरुग्वे और माल्टा दिया हुआ है, मतलब इसमें आप देखिए, और इसके बाद सेंट लूसिया और मोरक्को दिया हुआ है, वेनेजुला, मोनाको और सूरीनाम और स्लोवाकिया है। तो इसका जो राइट आंसर है वो बी हो जाएगा, मतलब सेंट लूसिया, ठीक है, सेंट लूसिया और मोरक्को वाला, ये वाला जो ऑप्शन है परफेक्ट है। माल्टा यूरोप में है और मोनाको जो है ये भी यूरोप में है। इसके बाद मोरक्को को अगर आप देखें तो ये अफ्रीका में है, आप जानते ही हैं, ठीक। और स्लोवाकिया जो है ये यूरोप में है, इनकी लोकेशन आप देख रहे हैं। इसके अलावा उरुग्वे जो है ये दक्षिण अमेरिका में है, वेनेजुला जो है ये ये भी दक्षिण अमेरिका में है, सूरीनाम जो है ये भी साउथ अमेरिका में है और सेंट लूसिया ये भी साउथ अमेरिका में है, माफ कीजिएगा सेंट लूसिया जो है ये नॉर्थ अमेरिका में है, ऐसी इसकी लोकेशन है। तो कुछ फुटकर जानकारियाँ आपके पास होनी चाहिए। फिलहाल इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स को देखते हैं। Select the incorrect option among the following. Bandhavgarh राष्ट्रीय उद्यान ये मध्य प्रदेश में है, बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान ये कर्नाटक में है, गुगामल जो है ये हिमाचल में है और ब्लैक बक है गुजरात में। तो आप बताइए कि इसमें से गलत कौन सा है? तीन सही है, वो देखकर भी लग रहा है। तो थर्टी सिक्स का हो जाएगा सी वाला। यहाँ जो गुगामल दिया हुआ है इसकी लोकेशन हिमाचल नहीं होगी बल्कि महाराष्ट्र होगी, बाकी सभी सही। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं। Question number thirty seven, select the correct option among the following. Punjab Sultanpur पक्षी अभ्यारण्य, मतलब सुल्तानपुर पक्षी अभ्यारण्य पंजाब में है, ऐसा दिया हुआ है। अभी हाल में हरियाणा की दो आर्द्र भूमियों को रामसर में शामिल किया गया है, तो वो भी आपको पता होना चाहिए। इसके बाद गोवा सलीम अली पक्षी अभ्यारण्य, महाराष्ट्र मंजीरा पक्षी अभ्यारण्य और उधवा, ये उधवा झील पक्षी अभ्यारण्य है, उड़ीसा में है, ऐसा दिया हुआ है। तो आप बताइए कि जितनी भी बर्ड सेंचुरीज दी हुई हैं इसमें से सही कौन सा है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो बी हो जाएगा। गोवा वाला सही है। सलीम अली के नाम से कई सारे अभ्यारण्य और जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं वो हमें दिखाई देती हैं, लेकिन फिलहाल ये जो पक्षी अभ्यारण्य है ये गोवा में है, बाकी सभी गलत है। पंजाब में सुल्तानपुर नहीं है बल्कि हरियाणा राज्य में है।
और इसके बाद आंध्र में है मंजीरा, जबकि झारखंड में है उधवा। तो बाकी सभी इसमें रॉन्ग है। नेक्स्ट अगले वाले को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, यहाँ कुछ चीज़ें दी हुई हैं, जैसे वही वन्यजीव अभ्यारण्य वाला मामला है। तो भगवान महावीर वन्यजीव अभ्यारण्य ये बिहार में है, दांदेली जो है या डांडेली आप कहिए ये केरल में है, तमोरा पिंगला ये झारखंड में है और सेंचल या सेचल ये वन्यजीव अभ्यारण्य पश्चिम बंगाल में है। तो आप बताएं कि इसमें से सही कौन सा है। प्रश्न में तीन गलत है और कोई एक सही। तो थर्टी एट का डी वाला परफेक्ट है, सेंचल वन्यजीव अभ्यारण्य जो है ये पश्चिम बंगाल, बाकी सभी गलत है। कैसे? अरुणाचल प्रदेश, माफ कीजिएगा, गोवा जो है यहाँ पे भगवान महावीर वन्यजीव अभ्यारण्य है, यहाँ बिहार दे रखा है, ठीक, तो ये गलत हो गया। इसके अलावा दांडेली जो है ये कर्नाटक में है, तमोर पिंगला इसकी लोकेशन छत्तीसगढ़ में है, तो बाकी तीन को भी याद रखिएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, यहाँ पर सही विकल्प का आपको चयन करना था, तो देख लीजिए राज्य का नाम दिया है और टाइगर रिजर्व दे रखे हैं, और असम में है कमलांग, पश्चिम बंगाल में है ओरंग, छत्तीसगढ़ में है इंद्रावती और सिक्किम में है पलामू टाइगर रिजर्व। तो आप बताइए कि इसमें से सही कौन सा है। तीन गलत है और एक जो है वो सही। इसका हो जाएगा सी वाला, जो छत्तीसगढ़ और इंद्रावती दिया है वो एकदम टके का सही है, लेकिन बाकी जो है वो गलत है। जैसे कमलांग को आप जानते ही हैं कि वो असम में कहाँ से आ जाएगा, ये कहाँ पर है, ये अरुणाचल का है कमलांग, और असम में है ओरंग टाइगर रिजर्व, जबकि झारखंड में है पलामू। तो यहाँ फेमस फेमस दिए हुए हैं, पहचानने में कोई ज़्यादा दिक्कत है नहीं। इसका एकमात्र जो सही है वो कौन सा है, छत्तीसगढ़ वाला। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी। इसमें कहा गया कि शेषांचलम हिल्स जैवमंडल रिजर्व, इसको कब अधिसूचित किया गया, ठीक है, इसे कब अधिसूचित किया गया वो डेट आपको बतानी है। और साथ में ये भी पूछा जा रहा है कि पन्ना जैवमंडल रिजर्व को कब अधिसूचित किया गया, मतलब नोटिफाइड करने की बात की जा रही है। तो यहाँ दोनों की डेट दी हुई है, शेषांचलम की डेट 2010 और पन्ना की डेट जो है वो 2011। ठीक ऐसे ही 2012 और 2011 है, 2012 और 2014 है, 2010 और 2014 है। तो आप बताइए पेयर में दिया हुआ है, तो पेयर वाले क्वेश्चन वैसे पूछे नहीं जाते हैं, लेकिन पेयर में देने का पर्पज़ ये होता है कि दो तरह के फैक्ट आपको एक साथ जानने के लिए मिले, क्योंकि क्वेश्चन का दायरा सीमित है, हम 100 प्रश्न से ज़्यादा एक फुल लेंथ मॉक में नहीं डाल सकते, क्योंकि परीक्षा का प्रारूप वैसा ही है। तो ऐसे प्रश्न बनाए जाएं कि जो 100 फैक्ट आप देख रहे हैं उसमें कम से कम दो तीन सौ फैक्ट आपको कवर हो जाए। तो इसमें चालीसवें को देखिए, देखिए अधिसूचना वर्ष के तौर पे अगर देखें तो 2010 में शेषांचलम को शामिल किया जाता है, नोटिफाइड किया जाता है, और पन्ना को शामिल किया जाता है 2011 में। तो इसका जो ऑप्शन है वो कौन सा परफेक्ट होगा, ए वाला हो जाएगा, ये पहला वाला। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न संख्या 41 में आपसे कहा गया कि which of the following biosphere reserve does not come under the category of UNESCO protected biosphere reserve in India. Bharat में डिक्लेयर किया हुआ बायोस्फीयर रिजर्व एक अलग बात है और यूनेस्को के द्वारा जो मान्यता प्राप्त जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र यानी बायोस्फीयर रिजर्व है वो डिफरेंट है। हालांकि यहाँ से जो जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र की मान्यता प्राप्त क्षेत्र होता है उसी को यूनेस्को में भेजा जाता है लिस्टिंग के लिए। अब उसमें से जो एक्सेप्ट किया जाए, तो यहाँ बताइए यूनेस्को के संरक्षण की श्रेणी में कौन सा नहीं आता है। नोकरेक दिया है, सिमलीपाल दिया है, मानस दिया है और अगस्त्या मलाई दिया हुआ है। आप देखकर बताइए।
तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, इसका जो राइट आंसर है वो सी हो जाएगा, मानस बायोस्फीयर रिजर्व। जो यूनेस्को में संरक्षित है उसमें नोकरेक है जो कि मेघालय में है, सिमलीपाल उड़ीसा में है, ये सब संरक्षित वाले में आते हैं। अगस्त्यामलाई ये केरल में है, केरल और तमिलनाडु दोनों में फैला हुआ है, तो दो राज्य आप याद कर सकते हैं। बाकी जितने हैं वो हैं, लेकिन मानस वाला जो है इससे बाहर है, वो यूनेस्को की लिस्ट में शामिल नहीं है। अगले वाले को देखते हैं, यहाँ यही पूछ रहा था। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू में यहाँ राज्य का नाम दिया है और जो एलिफेंट रिजर्व है उनके नाम दिए हैं। बाघ को तो हमने बहुत बचा लिया और उसका एक सकारात्मक परिणाम हमें दिखा है कि जो प्रोजेक्ट टाइगर है ये काफ़ी पहले से चल रहा है। तो अब नतीजा ये निकला है कि दुनिया के सबसे ज़्यादा बाघ हमारे यहाँ ही पाए जाते हैं। ठीक है, अब यही संरक्षण हाथियों को भी चाहिए और इस संरक्षण को शुरू करने के लिए या इसमें पहल करने के लिए हमने बहुत देर कर दी और हाथी अब तेज़ी से गायब हो रहे हैं। जो एशियन एलिफेंट है वो खतरे में है। एशियन ही नहीं बल्कि जो अफ्रीकन या जितने भी दुनिया में पाए जाने वाले हाथी हैं उनके ऊपर संकट मंडरा रहा है। ये बड़े जानवर के तौर पे है और इनका भरण पोषण मुश्किल होता जा रहा है, ये दुर्घटनाग्रस्त हो जा रहे हैं या मारे जा रहे हैं। तो यहाँ आप देखिए, केरल का जो लोकेशन है वहाँ पे नीलांबुर हाथी अभ्यारण्य है, पश्चिम बंगाल में सोनितपुर है, मतलब सोनितपुर एलिफेंट रिजर्व है, उड़ीसा का है मयूरभंज हाथी अभ्यारण्य और छत्तीसगढ़ का है लेमरू। इसमें से ऑड ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना है। तो इसका जो राइट आंसर है वो बी हो जाएगा। बी वाले को पहले चुन लेते हैं, फिर आगे की बात करते हैं। ये जो पश्चिम बंगाल और सोनितपुर दिया है, केरल में है नीलांबुर, ठीक है, वो सही है। और ये जो सोनितपुर है इसका नाम सोनितपुर तो बाद में पड़ा है, पहले शोणितपुर कहा जाता था, माने ये बड़ा श होता था, ऐसे लिखा जाता था। ये महाभारत कालीन नगर है जहाँ से राक्षसों के जो प्रतिनिधि है वो आते थे, पहले यहाँ असुर रहा करते थे। तो ये असम में है, ये जगह जो है असम में है, तो गलत दिया है, पश्चिम बंगाल नहीं होगा, बाकी सभी सही है। मयूरभंज उड़ीसा में है, यहाँ लोकेशन से भी आप पहचान सकते हो। और लेमरू जो है वो छत्तीसगढ़ में। इसके बाद आगे चलते हैं। समस्या ये है कि जब टाइ-, यहाँ टाइगर रिजर्व बनाए जाते हैं तब तो जी जान से प्रोटेक्शन दिया जाता है, लेकिन एलिफेंट रिजर्व में अभी वो बात नहीं। बहुत सारे एलिफेंट कॉरिडोर वगैरह डेवलप किए गए हैं, लेकिन वो कॉरिडोर ही जानलेवा सिद्ध हो जाते हैं, वहाँ गाड़ियों का आवागमन नियंत्रित करने की आवश्यकता है। इसके अलावा लोगों की भी सहानुभूति कोई खास नहीं होती है। तो यहाँ देखिए, अब ये थोड़ा सा डिफरेंट टाइप का क्वेश्चन है, ये साइंस का क्वेश्चन है। इसमें आपको ये बताना है कि कौन सा खाने योग्य भाग से संबंधित है। मतलब मध्य फल भित्ति जो होती है, ये आम, आम का जो हम लोग खा, खाते हैं, मतलब खाने वाला पोर्शन होता है, वो असल में मध्य फल भित्ति होती है। इसके बाद मांसल पुष्पासन हम लोग अनार का सेवन करते हैं और मांसल एरिल हम लोग सेब का सेवन, सेवन करते हैं, जबकि रसदार जो टेस्टा होता है वो लीची से हम लोग निकाल कर खा जाते हैं। गुठली के चारों ओर गूदा होता है, आप जानते ही हैं। तो बताइए कि इसमें से सही कौन सा है, बाकी तीन तो गलत हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री और इसका हो जाएगा ए वाला। एडिबल पार्ट जो है ना, इसमें ए वाला ही सही है, बाकी सभी गलत हो गए। कैसे, आइए देखते हैं। यही एक सही था। मध्य फल, मध्य फल भित्ति जो है ये हम लोग आम की खाते हैं, मांसल पुष्पासन ये हम सेब का खाते हैं।
और मांसल जो एरिल होता है ना, जिसे फ्लेशी एरिल कहा जाता है, ये हम लीची का सेवन करते हैं। जबकि जो जूसी टेस्टा होता है वो हम लोग अनार यानी जो पॉमग्रेनेट होता है उसका सेवन करते हैं। तो ये हमने देखा। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 44 को देखिए। इसमें कहा गया कि select the correct option among the following related to classification of fruit on the basis of type. मतलब यहाँ फलों का जो वर्गीकरण है वो दिया हुआ है और उसी से दिया हुआ है, मतलब उसी से संबंधित प्रश्न दिया हुआ है। तो एक तरफ वो किस प्रकार का फल है, मतलब कोई भी फल हम लोग ऐसे फल समझकर खा लेते हैं या छोड़ देते हैं, लेकिन बायोलॉजी में उसको वर्गीकृत किया गया है ताकि उसे आसानी से पहचाना जा सके। तो ड्रोप के तौर पे जो है आलमंड होता है। इसके अलावा हेस्पे, इसको हेस्पेरिडियम कहा जाता है असल में। तो नाशपाती इसी प्रकार का फल होता है, इसको पियर बोलते हैं अंग्रेजी में। सोरेसिस प्रकार का जो फल है वो संतरा है और पोम प्रकार का जो फल है वो अन्नास होता है। तो आप बताइए कि इसमें से सही कौन सा है। तीन यहाँ भी गलत है और एक सही है। तो क्वेश्चन नंबर 44 का ए वाला हो जाएगा। अगर हम क्लासिफिकेशन ऑफ फ्रूट देखें तो जो अष्टिफल होता है वो बादाम है, इसीलिए वो सही है, बाकी सभी गलत हुए। तो बाकी का भी देख लेते हैं। हेस्पेरिडियम जो है ये संतरा, संतरा इसी प्रकार का फल है, जबकि इसमें जो अनानास आप देख रहे हैं मतलब पाइनएप्पल, वो सोरेसिस टाइप का है, जबकि नाशपाती जो है यानी पियर वो पॉम टाइप की है, ऐसा आप समझ सकते हैं। तो ये आपस में इंटरचेंज हो गए हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 45, निम्नलिखित में से किस फल में साइट्रिक एसिड नहीं पाया जाता है और किसमें मैलेइक एसिड नहीं पाया जाता है, ये दो चीज़ें आपको बतानी है। तो ऐसा हम ये सोच लें कि किसी खास फल में कोई एसिड एकदम ना पाया जाए तो ये संभव नहीं है। थोड़ी बहुत मात्रा में सब कुछ होता है, लेकिन ज़्यादा मेजॉरिटी किसकी होती है उसी को हम लोग देखते हैं। तो बेरी और सेब दिया है, अमरूद और केला दिया है, नाशपाती और तरबूज यानी वाटरमेलन है, और बेर और नारियल है। बताइए इसमें से किसमें साइट्रिक नहीं पाया जाता है और किसमें मैलिक नहीं पाया जाता है। तो क्वेश्चन नंबर 45 इसका डी वाला सही है, बेर और नारियल, बेर में साइट्रिक एसिड नहीं पाया जाता है, ठीक है, बेर में साइट्रिक एसिड नहीं पाया जाता है, और नारियल में मैलिक एसिड नहीं पाया जाता है, आमतौर पे नहीं पाया जाता है। अब ये मिट्टी के ऊपर भी डिपेंड करता है। साइट्रिक एसिड बेरी, अमरूद और नाशपाती में पाया जाता है, ठीक है, और मैलिक एसिड जो है वो सेब, केला, केला में भी होता है, चेरी में होता है, तरबूज में भी होता है और बेर में भी पाया जाता है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, question number 46, due to which of the following heart rot disease occur, मतलब इसमें से किसके कारण हार्ट रॉट नाम का जो रोग है वो फसलों को लग जाता है। Due to which of the following marsh spot disease occur, और इसमें से किसके कारण मार्श स्पॉट नाम का जो रोग है ये फसलों की बीमारी होती है वो लग जाती है। तो यहाँ पर असल में ये किसके कारण, ये कोई कीट तो है नहीं, ये तो तत्व दिए हुए हैं, तो इनकी कमी की वजह से ऐसा होता है। जब मिट्टी में इन तत्वों की कमी हो जाती है इसीलिए उर्वरक डाला जाता है, तो ये न्यूट्रिएंट्स कम हो जा, जो न्यूट्रिएंट्स यहाँ दिए हुए हैं वो कम हो जाते हैं, तो ये रोग लगते हैं। बताइए। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 46 का करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। हार्ट रोट जो है ये बोरान की कमी से होता है, सही है, और मैग्नीज की कमी से क्या होता है, मार्श स्पॉट नाम का रोग जो है वो लग जाता है। इसके बाद आगे चलते हैं, ये सब माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं, बहुत ज़्यादा नहीं चाहिए होते हैं लेकिन चाहिए होते हैं। Select the incorrect option among the following. खाद्यान्न उत्पादन से हरित क्रांति का संबंध है, मतलब फूड ग्रेन प्रोडक्शन ही तो हरित क्रांति का उद्देश्य था, ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में अनाज पैदा करना।
और सिल्वर फाइबर क्रांति जो है यानी सिल्वर फाइबर रिवॉल्यूशन, इसका संबंध पेट्रोलियम प्रोडक्शन से है, जबकि धूसर क्रांति यानी ग्रे रिवॉल्यूशन जो है ये उर्वरक उत्पादन यानी फर्टिलाइजर का जो प्रोडक्शन होता है उससे रिलेट करती है। और गोल्डन फाइबर रिवॉल्यूशन जो है ये जूट प्रोडक्शन से जुड़ी हुई है। तो आप बताएँ कि इसमें से रॉन्ग कौन सा है। देखकर मालूम हो रहा है इसमें पहचानना बहुत आसान है। इसमें अगर आप देखें तो बी वाला ही गलत है। पेट्रोलियम उत्पादन से सिल्वर फाइबर जो रिवॉल्यूशन है उसका कनेक्शन कहाँ से जुड़ेगा? सिल्वर फाइबर रिवॉल्यूशन जो है ये कपास उत्पादन से जुड़ी हुई है, ठीक है। सिल्वर फाइबर यानी चांदी जैसे रेशे, तो इसे आप गेस कर सकते हैं। बाकी जो ब्लैक रिवॉल्यूशन है उसमें खनिज तेल का उत्पादन आता है, ये हमने देखा। इसके बाद आगे चलते हैं, बाकी सभी सही हैं तो उनको आप देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 48, यहाँ कहा गया कि due to which of the following substance of colour of glass turn green and greenish yellow. मतलब इसमें ये कहा जा रहा है कि किस पदार्थ के कारण कांच का रंग हरा और हरा पीला हो जाता है, ये कौन सा पदार्थ होता है? तो ये कैल्शियम डाइक्रोमेट होता है, मैग्नीशियम डाइक्रोमेट होता है, सोडियम डाइक्रोमेट होता है या फिर पोटेशियम डाइक्रोमेट होता है। तो इसे अगर आप देखें, देखिए पोटेशियम डाइक्रोमेट जो होता है इसको मोहर साल्ट भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 48 का जो राइट आंसर है वो डी हो जाएगा, पोटेशियम डाइक्रोमेट होगा। कांच का रंग हरा और हरा पीला हो जाता है इसकी वजह से। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 49, यहाँ पर आविष्कारक और आविष्कार का नाम दिया है, मतलब वैज्ञानिकों के नाम दिए हैं और उन्होंने खोजा किस चीज़ को था वो दिया है। अब इसमें आपको रॉन्ग इन्फॉर्मेशन यानी गलत विकल्प का चयन करना है। तो मेंडलीफ के द्वारा इलेक्ट्रॉन आवेश की खोज की गई थी, ऐसा दिया है। मोजले ने आधुनिक आवर्त सारणी का आविष्कार कर दिया था और रदरफोर्ड ने प्रोटॉन की खोज की थी, जबकि बर्जिलियस ने उत्प्रेरक खोजा था। तो आप बताइए कि इसमें से गलत कौन सा है, इसका जो अंग्रेजी वर्जन है वो यहाँ दिया हुआ है। देखिए इसका करेक्ट आंसर ए हो जाएगा। ये जो मेंडलीव का दिया है इलेक्ट्रॉन चार्ज, आप जानते हैं कि मेंडलीव ने किसकी खोज की थी? जो आधुनिक आवर्त सारणी है उसके जन्मदाता मेंडलीव ही थे। बाद में उसमें करेक्शन होते हैं, बहुत सारे फेरबदल होते हैं, तो मोजले का नाम आ जाता है, तो वो ठीक दिया था। लेकिन यहाँ जो चीज़ें दी हुई हैं उसमें ए वाला गलत है। असल में इलेक्ट्रॉन चार्ज जो है इसकी खोज करने वाले मिलिकन थे। आगे बढ़ते हैं, बाकी सभी सही है तो उनको भी देख लीजिएगा। पचासवें प्रश्न में कहा गया कि in the manufacture of which of the following lubricating oil is not use, मतलब इसमें से किसके निर्माण में स्नेहक तेल यानी जो लुब्रिकेंट ऑयल होता है उसका यूज नहीं किया जाता है। तो मोबिल ऑयल का निर्माण जब हम लोग करते हैं तो उसमें होता है ऐसा, या फिर जो वैक्स होता है उसके प्रोडक्शन में या मैन्युफैक्चरिंग में इसका इस्तेमाल नहीं करते हैं, पैराफिन के प्रोडक्शन में या मैन्युफैक्चरिंग में यूज़ नहीं किया जाता है, या पॉलिश बनाने में उसका इस्तेमाल नहीं किया जाता है। बताइए, यहाँ जो दोनों वर्जन है वो आप स्पष्ट तौर पे देख रहे हैं। देखिए इसका सी हो जाएगा, स्नेहक तेल मोबिल ऑयल मोम और पॉलिश के निर्माण में इस्तेमाल होता है, लेकिन पैराफिन के निर्माण में इस्तेमाल नहीं होता है, ध्यान दीजिएगा, बाकी तीन के निर्माण में ये इस्तेमाल होता है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 51, यहाँ पर कुछ जो सोडा अल्कोहल वगैरह है वो सब दिए हुए हैं, केमिकल कॉम्बिनेशन। अब ये मूल रूप से या किस मूल अवस्था में हम संबोधित करते हैं इन्हें, ये दिया हुआ है। जैसे धावन सोडा जो है ये असल में सोडियम कार्बोनेट होता है, ये दिया है। और अनाज का अल्कोहल ये मेथनॉल को कहा जाता है, मतलब ये अनाज से प्राप्त होता है इसलिए इसे अनाज का अल्कोहल कहा जाता है, ऐसा इसमें कहा जा रहा है।
और क्विक सिल्वर जो है ये हम मरकरी को कहते हैं, जबकि साल्ट पीटर ये पोटेशियम नाइट्रेट को कहा जाता है। तो इसमें से गलत कौन सा है? प्रश्न आप देख रहे हैं। बी वाला गलत है। अनाज का अल्कोहल, ये एथिल अल्कोहल होता है जो कि विभिन्न प्रकार के अनाज जैसे कि जौ होता है या फिर अन्य जो अनाज होते हैं, महुआ को भी सड़ाकर बनता है, मतलब उसका फर्मेंटेशन करवाया जाता है, गेहूँ से भी बन सकता है, और भी बहुत तरीके के प्रोडक्ट होते हैं जिनसे कि तैयार हो सकता है। तो ये अनाज का अल्कोहल नहीं होता है। मेथेनॉल असल में क्या है, ये कास्ट स्पिरिट भी इसको कहा जाता है, वुड स्पिरिट। तो ये जहरीली शराब होती है और बाकी जितने हैं वो सही। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 52। यहाँ कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल कैरम बोर्ड पर ड्राई लुब्रिकेंट के रूप में इस्तेमाल किया जाता है ताकि जो गोटियाँ हैं वो आराम से फिसल सकें और खेल आराम से हो सके। कैरम बोर्ड पे आप पाउडर अप्लाई करते हैं ना, तो ये असल में क्या होता है, साइट्रिक अम्ल होता है, नाइट्रिक अम्ल होता है, बोरिक एसिड होता है या हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है। तो इसे आप देखकर बताइए। बोरिक एसिड होता है जो कि ड्राई लुब्रिकेंट, मतलब ये गीला नहीं होता है, सूखा होता है पाउडर जैसा, उसको यूज़ किया जाता है, इससे गोटियाँ आराम से फिसलती हैं। इसके बाद नेक्स्ट, प्लाज्मा टीवी के डिस्प्ले पर सुरक्षात्मक लेपन करने में निम्नलिखित में से किसका इस्तेमाल किया जाता है। मतलब यहाँ ये पूछा जा रहा है कि प्रोटेक्टिव कोटिंग जो की जाती है प्लाज्मा टीवी के डिस्प्ले पर, तो उसमें क्या चीज़ इस्तेमाल होती है। कैल्शियम ऑक्साइड यूज़ होता है, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड यूज़ होता है, मैग्नीशियम ऑक्साइड यूज़ होता है या फिर मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड यूज़ होता है। बताइए, यहाँ मिलते जुलते करीबी नाम दिए हुए हैं और इसका जो राइट आंसर है वो इसमें सी वाला हो जाएगा। मैग्नीशियम ऑक्साइड का इस्तेमाल किया जाता है ताकि जो डिस्प्ले है वो सुरक्षित रहे, प्रोटेक्टिव लेयर, लेयर के तौर पे। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या है, मैग्नीशियम ऑक्साइड। इसके बाद आगे चलते हैं। यहाँ कहा गया कि which of the following has highest pH value. जो पीएच पैमाना होता है उस पर हम अम्ल, क्षार और लवण जो पदार्थ होते हैं, पदार्थ का गुण होता है, उसकी पहचान कर सकते हैं। सात से कम रहेगा तो एसिडिक नेचर है, सात से ज़्यादा रहेगा तो बेसिक नेचर है, और सात के बराबर रहेगा तो न्यूट्रल हो जाएगा। अब इसमें आप बताइए कि किसकी पीएच वैल्यू सबसे ज़्यादा होगी, तो बेशक जो क्षार होते हैं यानी बेस होते हैं उनका पीएच मान ज़्यादा होगा। अब इसमें आप सेलेक्ट करिएगा, इसमें दिया है कॉन्सेंट्रेटेड सोडियम हाइड्रोक्साइड यानी सांद्र सोडियम हाइड्रोक्साइड, ये डाइल्यूट नहीं है यानी तीखा है, और अमोनिया, इसके अलावा साबुन युक्त पानी और तनु सोडियम हाइड्रोक्साइड यानी डाइल्यूट जो सोडियम हाइड्रोक्साइड है वो भी दिया हुआ है, मतलब NaOH की बात हो रही है। तो आप बताइए पीएच मान सबसे ज़्यादा किसका होगा। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर का जो राइट आंसर है वो ए हो जाएगा, जो कॉन्सेंट्रेटेड सोडियम हाइड्रोक्साइड है उसका मान सबसे ज़्यादा, पीएच मान सबसे ज़्यादा होगा। कितना होगा? तो इसका जो पीएच मान होता है वो करीब चौदह होता है, करीब करीब चौदह होता है। ये प्रयोगशाला वाला मान है और आइडियल कंडीशन किसी जगह नहीं चलती है फिलहाल, इसे हमने देखा। और जो डाइल्यूट वाला है वो तेरह होता है, थोड़ा ही कम है। साबुन का जो घोल होता है मतलब पानी में, तो उसे आप देखें तो बारह दशमलव पाँच के करीब उसका होता है और अमोनिया का उससे भी कम होता है। तो ये कुछ हमने देखा, इसका पहला वाला सही है। इसके बाद फिफ्टी फाइव को देखते हैं। फिफ्टी फाइव में ये कहा गया कि निम्नलिखित में से किसकी चौड़ाई सबसे ज़्यादा होती है। तो देख लीजिए, प्रोटॉन की जो आमाप होती है यानी साइज ऑफ प्रोटॉन वो ज़्यादा होता है, या size of red blood cells ये ज़्यादा होती है, या हाइड्रोजन मॉलिक्यूल का साइज ज़्यादा होता है, या नॉर्मल बैक्टीरिया की लेंथ ज़्यादा होती है। बताइए इसमें सबसे ज़्यादा चौड़ा या बड़े आकार का कौन सा होता है।
तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। इसमें बी वाले को सिलेक्ट कर लीजिए। देखिए, लाल रुधिर कणिकाएं ये सबसे बड़े आकार की होती है। प्रोटॉन की आमाप अगर आप देखें मतलब साइज, तो ten to the power minus fifteen के आसपास होती है। हाइड्रोजन परमाणु का आकार काफ़ी कम होता है, ten to the power minus ten ये भी होता है। हाइड्रोजन सबसे पहला तत्व है आवर्त सारणी का। सामान्य जीवाणु की लंबाई कितनी होती है? वो ten to the power minus eight होती है, ऐसे आप देख रहे हैं। और लाल रक्त कणिकाओं का जो आकार है वो ten to the power minus five होता है। अब यहाँ ये मत समझिएगा कि यहाँ पाँच दिया है और इधर दस दिया था तो हमने बड़ी वाली संख्या को क्यों नहीं चुना। ये ध्यान दीजिए कि टेन की पावर जो यहाँ अंक हम लिख रहे हैं उसके आगे माइनस लगा हुआ है, तो ten to the power minus five का मतलब हुआ टेन की पावर ऐसे, मतलब बटे में अगर करेंगे तो नीचे जाने पे वो प्लस हो जाएगा। तो ये सबसे बड़ा है, बाकी जितने हैं वो इसकी तुलना में छोटे हैं। यहाँ नंबर जितना बढ़ता जाएगा उतनी ही पावर कम होती जाएगी क्योंकि नेगेटिव साइन लगा हुआ है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स को देखिए। यहाँ कहा गया कि select the correct option among the following. Magmeter का यूज किया जाता है चुंबकीय क्षेत्र को मापने के लिए, यानी मैग्नेटिक फील्ड के मेजरमेंट के लिए। और ओंडोमीटर जो है ये वाहन द्वारा तय की गई दूरी को बताता है। पायरी हीलियोमीटर जो है ये सोलर रेडिएशन को मेजर करता है, जबकि पायरोमीटर ये रेडिएशन मेजर मेजरर के तौर पे इस्तेमाल होता है। तो आप बताइए कि इसमें से सही कौन सा है। देखिए क्वेश्चन नंबर 56 का जो राइट आंसर है वो इसमें सी हो जाएगा। पायरी हीलियोमीटर का सही दिया हुआ है, बाकी जितने हैं वो सब झूठ बोल रहे हैं। क्यों झूठ बोल रहे हैं? देखिए मैग्नेटोमीटर जो होता है ये मैग्नेटिक फील्ड को मेजर करता है, ओडोमीटर वाहन द्वारा तय की गई दूरी को नापता है। यहाँ ध्यान दीजिएगा ओंडोमीटर दिया हुआ है, ओडोमीटर नहीं है। और रेडियोमीटर जो होता है ये विकिरण की माप करता है, और पायरी हेलियोमीटर जो होता है ये सौर विकिरण को नापता है। तो बाकी सभी उल्टे पुल्टे हैं। अच्छा एक चीज़ बताइएगा कि ओंडोमीटर किसको नापता है? ओडोमीटर को तो आपने देख लिया। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, बाकी सभी गलत दिए थे, सिर्फ इसमें सी वाला सही था। अगले वाले को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 57, विश्व मानक दिवस यानी वर्ल्ड स्टैंडर्ड डे ये कब मनाया जाता है? और साथ में ये भी पूछा जा रहा है कि किस मानक प्रमाण पत्र का उपयोग खाद्य सुरक्षा के लिए किया जाता है, मतलब स्टैंडर्ड सर्टिफिकेट के तौर पे यूज किया जाता है। तो बताइए इसमें दिया हुआ है चौदह अक्टूबर और I I S O nine thousand one, ये नंबर होता है सर्टिफिकेट का, आपने बहुत सारे सामानों पर देखा होगा। इसी प्रकार से तीन और विकल्प हैं। तो देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सेवन का डी हो जाएगा, I S O twenty twenty two thousand आप कह लीजिए या टू टू ट्रिपल जीरो, इस प्रकार से आप देख सकते हैं। और खाद्य सुरक्षा, ये इसका मेन उद्देश्य होता है, मतलब कोई भी खाद्य सुरक्षा के मानक के मानक पर खरा उतर रहा है या नहीं, ये तय किया जाता है। जबकि मानक दिवस मनाया जाता है चौदह अक्टूबर को। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो डी वाला है, ठीक, ये वाली जो इसमें पेयर है वो परफेक्ट है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 58 को देखते हैं। इसमें आपसे कहा गया कि which of the following committee is related to increase in motor vehicle tax. ठीक है, मतलब यहाँ पे जो मोटर वाहन कर है उसमें वृद्धि से संबंधित कौन सी समिति है उसका नाम आपको बताना है, और साथ में ये बताना है कि कौन सी कमेटी ऐसी थी जो कि कृषि और ग्रामीण साख के विस्तार से जुड़ी हुई थी, मतलब एग्रीकल्चरल और रूरल क्रेडिट एक्सटेंशन से उसका कनेक्शन था, ऐसी कमेटी का नाम आपको सिलेक्ट करना है। तो यहाँ चारों ऑप्शन आप दोनों भाषाओं के देख रहे हैं, जैसे कि भूरेलाल कमेटी है और व्यास कमेटी है, लाहिड़ी और व्यास कमेटी है, भूरेलाल और सुशील कुमार कमेटी है, लाहिड़ी और सुशील कुमार कमेटी है। बताइए इसमें से कौन सा पेयर होगा?
तो इसका जो राइट आंसर है वो ए हो जाएगा। भूरेलाल कमेटी का संबंध मोटर वाहन कर में वृद्धि से था और जो वी एस व्यास कमेटी है इसका संबंध कृषि और ग्रामीण साख विस्तार से था। तो करेक्ट आंसर ऊपर वाला ही है, ज़्यादा नीचे जाने की आवश्यकता नहीं। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं। यहाँ पर फिर से आपको गलत विकल्प तलाशने के लिए कहा जा रहा है। तो दिया हुआ है जस्टिस ए के माथुर कमेटी जो है ये सातवें वेतन आयोग से रिलेट करती है और दीपक पारेख समिति, इसका संबंध भारत में जो मुद्रा बाजार है यानी मनी मार्केट है उससे बिलोंग करता है। अरुणा सुंदर राजन समिति ये दूरसंचार क्षेत्र के पुनरुद्धार के लिए मतलब रिवाइवल के लिए बनाई गई थी। और विवेक देवराय समिति या कमेटी आप कह लीजिए, ये रेलवे के रीस्ट्रक्चरिंग के लिए बनाई गई थी। तो आप बताइए इसमें से गलत कौन सा है? तीन सही है और एक गलत है, और जो गलत है वो इसमें से बी वाला है। दीपक पारेख समिति भारत में मुद्रा बाजार से रिलेट करती है, यही वाला इसमें गलत है, बाकी सभी सही। मतलब इसमें दीपक पारेख समिति को अगर आप देखें तो ये इनसे संबंधित नहीं है, वाघुल समिति का संबंध था भारत में मुद्रा बाजार से। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी, बैंकिंग लोकपाल योजना को कब लागू किया गया और विदेशी मुद्रा प्रबंधन अधिनियम कब लागू किया गया, दोनों की डेट आपको बतानी है। तो ये सिंपल क्वेश्चन है, फैक्चुअल डाटा है, अगर आएगा तो मार्क कर दीजिएगा, नहीं आएगा तो इसमें तुक्का भिड़ाने से कुछ नहीं होगा। देखिए बैंकिंग लोकपाल योजना ये 2006 में आई थी, मतलब लागू की गई थी, और विदेशी मुद्रा प्रबंधन अधिनियम ये 1999 में आया था। तो इसका जो हमारा करेक्ट पेयर है वो कौन सा है, सी वाला है। क्वेश्चन नंबर 61 को देखते हैं, इसमें से कौन से दो करों को एक ही वर्ष में लागू किया गया था? तो यहाँ वेल्थ टैक्स है और इंटरेस्ट टैक्स है, वेल्थ टैक्स और इनकम टैक्स है, एक्सपेंडिचर टैक्स है और इंटरेस्ट टैक्स है, और एक्सपेंडिचर टैक्स और इनकम टैक्स है। बताइए इसमें से पेयर कौन सा होगा, एक ही साल में लागू हुए थे, उस आधार पर चुनना है। तो 61 का हो जाएगा राइट आंसर। देख लीजिए इसमें कुछ भी सही नहीं, एक साथ लागू होने की अगर बात की जाए तो कोई भी इसमें पेयर ऐसा नहीं है जो सही बैठे, तो कोई भी ठीक नहीं है। वैसे अगर देखा जाए तो संपत्ति कर की डेट जो है वो 1957 है, ब्याज कर के जो लागू होने की डेट है वो 1974 है। इसके बाद व्यय कर की अगर बात करें यानी एक्सपेंडिचर टैक्स की तो 1957 है और इनकम टैक्स की 1960 है, ऐसे इसमें होना चाहिए था, तो कोई भी सही नहीं है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 62, यहाँ पर दो स्टेटमेंट दिए, उसमें से जो गलत है उसका सिलेक्शन आपको करना है। तो मानव विकास सूचकांक का मान जीरो से लेकर एक के बीच में ही डिसाइड होता है, और 1991 का जो वर्ष था उसमें संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यानी यूएनडीपी जो है उसके द्वारा मानव विकास सूचकांक को यानी ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स इसको लॉन्च किया गया। तो यहाँ ये दे दिया है कि संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम ही इस इंडेक्स को लॉन्च करता है। फिलहाल आप बताइए गलत क्या है। इसका जो अंग्रेजी वर्जन है उसे आप यहाँ देख रहे हैं, देखिए इसका बी हो जाएगा। बी वाला इसमें गलत क्यों हुआ? क्योंकि डेट गलत दी है, उन्नीस सौ इक्यानवे नहीं होगा बल्कि 1990 होगा। एक साल पीछे जाएंगे तो ये वाला यहाँ पे 1991 की जगह पे 1990 होना चाहिए था, बस उतनी ही गलती है, बाकी सभी तो चीज़ें सही हैं। जीरो से लेकर एक के बीच में ही उस इंडेक्स की जो वैल्यू होती है उसकी रेंज को रखा जाता है, ठीक। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ओनली सेकेंड, वही गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 63, जन योजना को शुरू कब किया गया था वो डेट बताइए, और गांधी योजना को कब शुरू किया गया था वो डेट बताइए, और इसका अंग्रेजी वाला देखिए।
तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो ए हो जाएगा। ए वाले जो डेट या पेयर दिया है वो सही है 1945 और 1944 मतलब पीपल प्लान की डेट 1945 है और गांधीयन प्लान की जो डेट है वो 1944 है। ऐसा हमने देखा। इसके बाद 64 चौंसठवें को देखते हैं। इसमें से कौन सा लोक नृत्य हरियाणा राज्य से संबंधित नहीं है और कौन सा लोक नृत्य छत्तीसगढ़ राज्य से जुड़ा हुआ नहीं है? ठीक है। दोनों राज्यों के लोक नृत्यों के पेयर यहाँ पर दिए हुए हैं। जो बिलोंग ना करे वो आपको सेलेक्ट करना है। तो देखिए, खोर पंडवानी दिया हुआ है, गुगा और गौर मारिया है, पैंथी गुगा है और लूर और राउत नाच है। तो 64 का जो राइट आंसर है वो सी हो जाएगा। सी वाले को चुन लेते हैं। ठीक, पैंथी और गुगा। मतलब पैंथी का संबंध हरियाणा से नहीं है और गुगा का संबंध छत्तीसगढ़ से नहीं है। हरियाणा राज्य के जो लोक नृत्य हैं उसमें खोर, डाफ, लूर और गुगा ये सब आते हैं, जबकि छत्तीसगढ़ से गौर मारिया है, पैंथी है, राउत नाच है, पंडवानी है, ये सब आते हैं। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव, यहाँ पर राज्य दिया है और भारतीय त्यौहार दिए हुए हैं, ठीक है। तो असम से संबंधित है भोगाली बिहू, सिक्किम राज्य का है गोची महोत्सव, मध्य प्रदेश का है लोकरंग उत्सव और महाराष्ट्र का है गुड़ी पड़वा। इसमें तीन सही है और कोई एक गलत है, वो कौन सा है बताइए। तो इसमें अगर आप देखें तो बी वाला ही जो है वो सही है, मतलब प्रश्न के हिसाब से सही है, लेकिन असल में वो गलत विकल्प है। सिक्किम का जो गोची दिया हुआ है, हिमाचल प्रदेश से गोची बिलोंग करता है। गोची की जो लोकेशन है, मतलब ये महोत्सव कहाँ का है, हिमाचल का है। बाकी भोगाली बिहू असम होगा, लोकरंग वाला मध्य प्रदेश ठीक है, और गुड़ी पड़वा महाराष्ट्र। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, यानी क्वेश्चन नंबर 66। इसमें कहा गया कि नेफ्ताली बेनेट हाल ही में निम्नलिखित में से किस देश के प्रधानमंत्री बन गए। नई अपॉइंटमेंट है या नया जो चुनाव है वो सामने आया है, तो ये पता होना चाहिए आपको। और वह उस देश के कौन से नंबर के प्रधानमंत्री बने हैं ये आपको बताना है, मतलब क्रम उनका देखना होगा इसमें से। तो इसराइल और ग्यारहवें दिया है, जॉर्डन दिया है और ग्यारहवें दिया है, मतलब दो ही देशों के नाम इसमें है ही है असल में, इसराइल है और जॉर्डन है, और ग्यारहवां और तेरहवां क्रम दिया है, तो आप सेलेक्ट कीजिएगा। देखिए 66 का सी वाला सही है, ये इसराइल के तेरहवें नंबर के प्रधानमंत्री बने हैं, इसराइल के तेरहवें नंबर के। इसके बाद 67 को देखते हैं। Who has recently been appointed the director general of national investigation या इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी, ठीक है, ये नए डायरेक्टर जनरल चुने गए हैं, अपॉइंटमेंट इनकी हुई है, तो उनका नाम आपको बताना है। और इसके साथ कहा गया कि Jeremy Castle has recently been appointed the Twitter's new grievance officer of India. तो ये uh, पूछा जा रहा, मतलब इसमें ऐसे पूछा जा सकता है कि देश या नागरिकता दे देगा और व्यक्ति का नाम पूछेगा कि उन्हें ट्विटर के नए ग्रीवेंस ऑफिसर के तौर पे यहाँ अपॉइंट किया गया है। अब यहाँ नागरिकता फिलहाल आपको बतानी है, तो दो चीज़ें आपसे पूछी गई, पहला तो राष्ट्रीय जांच एजेंसी का महानिदेशक कौन बना है और दूसरा भारत के लिए ट्विटर के नए शिकायत अधिकारी बने हैं जेरेमी, तो ये किस देश के? क्वेश्चन नंबर 67 का ए वाला ही सही है। कुलदीप सिंह जो है वो राष्ट्रीय जांच जांच एजेंसी के महानिदेशक बने हैं, यहाँ आप देख रहे हैं, और कैलिफोर्निया की इनकी नागरिकता है। ये जो जेरेमी कैसल आप देख रहे हैं ना, ये कैलिफोर्निया के।
और इन्हें शिकायत अधिकारी के तौर पे ट्विटर के द्वारा भारत में अपॉइंट किया गया है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 68, इसमें दो स्टेटमेंट हैं, गलत आपको चुनना है। तो सुप्रीम कोर्ट के भूतपूर्व न्यायाधीश थे अरुण कुमार मिश्रा, इनको हाल में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का नया अध्यक्ष चुना गया है, ठीक है। और मार्था करम्बू कूम, ये हाल में पूर्वी अफ्रीकी देश इथोपिया की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश बनी है, ऐसा इसमें दिया है। तो रॉन्ग इन्फॉर्मेशन आपको इसमें से सेलेक्ट करनी थी। इसका जो अंग्रेजी वर्जन है उसे आप यहाँ देख रहे हैं, बताइए गलत कौन सा है वो देखिएगा। तो इसका जो राइट आंसर है वो बी हो जाएगा। बी वाले को पहले चुन लेते हैं क्योंकि ये सेकेंड स्टेटमेंट गलत है। कैसे गलत है आइए देखें। सुप्रीम कोर्ट के पूर्व न्यायाधीश थे अरुण कुमार मिश्रा, तो वो ठीक है कि राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के वो नए अध्यक्ष बने, लेकिन ये जो मार्था करम्बू का नाम दिया है ना, तो ये पूर्वी अफ्रीकी देश केन्या की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश बनती। और यहाँ क्या दिया है, यहाँ इथोपिया दिया हुआ है, इसकी जगह पे केन्या होना चाहिए था। तो सेकेंड स्टेटमेंट इसमें रॉन्ग है। इसके बाद 69 को देखिए, इसमें गलत आपको चुनना है। तो परेश बी रावल जो है, माफ कीजिएगा यहाँ पे परेश रावल का नाम याद आ गया, परेश बी लाल जो है ये भारत के लिए व्हाट्सएप के शिकायत अधिकारी बने हैं, मतलब ग्रीवेंस ऑफिसर के तौर पे ये व्हाट्सएप के द्वारा अपॉइंट किए गए। और गुइलर्मो लासो ये पराग्वे के 47 नंबर के राष्ट्रपति यानी प्रेसिडेंट चुने गए हैं। उखना खुरेलसुख अच्छा नाम है, तो ये मंगोलिया के छठवें नंबर के राष्ट्रपति बने हैं। और, अ, स्फूर्ति प्रिया, ठीक है, स्फूर्ति प्रिया, स्फूर्ति नहीं, ये भारत के लिए फेसबुक की शिकायत अधिकारी यानी ग्रीवेंस ऑफिसर के तौर पे चुनी गई। तो इसमें से तीन सही है, एक गलत है, वो कौन सा है? अब इसमें अगर आप देखें तो बी वाला ही गलत है। और इसमें देख लीजिए ये गुइलर्मो लॉसो जो है ये इनका यहाँ दिया है ना कि पराग्वे के सैंतालीसवें नंबर के राष्ट्रपति हैं, तो ये इक्वेडोर के हैं, पराग्वे के नहीं हैं, बाकी सभी सही। इक्वेडोर के ये नए प्रेसिडेंट बने हैं और इनका जो क्रम है वो सैंतालीसवां ही है। बाकी जो इन्फॉर्मेशन है उसको भी याद करके रखिएगा क्योंकि वहाँ से भी बन सकता है। इसके बाद सेवेंटी को देखिए, इसमें कहा गया कि एक मेमोरेंडम है, मतलब मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग जो एम ओ यू आप कहते हैं उसके तौर पे has recently been signed in Kathmandu between central public sector enterprise Sutlej Jal Vidyut Nigam and the investment board of Nepal for the completion of, अब यहाँ पे ब्लैंक स्पेस है, उसमें आपको जो क्षमता है वो भरनी है कि इसका जो पावर है वो कितना है। ये लोअर अरुण हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट के तौर पे देखा गया है। तो बताइए इसमें कितने मेगावाट की पावर होगी और किन किन दो संस्थाओं का इसमें योगदान है या आपस में बाइंडिंग है उसको भी देखना है। तो प्रश्न के जो दो यहाँ पे लाइनें दी हैं ना उसको ध्यान से देख लीजिएगा। फिलहाल इसमें देखिए तो इसका जो राइट आंसर है वो इसमें सी वाला हो जाएगा। सी वाले को आप देख रहे हैं, मतलब 679 मेगावाट, एम डब्ल्यू का मतलब क्या, मेगावाट। केंद्रीय विद्युत मंत्रालय के अंतर्गत जो केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यम हैं उसमें सतलुज जल विद्युत निगम को डाला गया है और नेपाल का निवेशक बोर्ड है उसके बीच में अभी हाल फिलहाल में ये जो छः सौ उन्यासी मेगावाट का लोअर अरुण जल विद्युत परियोजना है इसको पूरा करने के लिए काठमांडू में एक समझौता हुआ है। ये सब हमने देखा। इसके बाद आगे चलते हैं, करंट अफेयर का मुद्दा है। 71 में आपसे पूछा गया कि कल्याण नारायण भट्टाचार्जी मतलब आप भट्टाचार्य इन्हें कह सकते हैं। इनको हाल ही में असम का नया लोकायुक्त बनाया गया है। और अमिताभ गोयल को भी हाल फ़िलहाल में नीति आयोग का नया कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया गया है, मतलब चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर बने हैं ये। तो आप बताएँ कि इसमें से सही कौन सा है। इसका जो हिंदी वर्जन है वो आपने देखा और ये अंग्रेजी वर्जन, इसमें डी वाला हो जाएगा, नॉन ऑफ दीज, कोई सही नहीं है। जब सही पूछा तो कुछ भी सही नहीं है, जब सही नहीं पूछ रहा था तो सब सही दिखाई दे रहे थे। खैर, तो यहाँ कल्याण नारायण भट्टाचार्य या भट्टाचार्य ये त्रिपुरा के नए लोकायुक्त बने और यहाँ जो राज्य का नाम दिया है वो असम है, तो पहला वाला गलत हो गया। और अमिताभ कांत ये नीति आयोग के मुख्य कार्यकारी अधिकारी हैं, यहाँ किसका नाम दिया है? अमिताभ गोयल का नाम दिया है, ठीक है, तो यहाँ गोयल नहीं बल्कि कांत होना चाहिए था, फिलहाल दोनों गलत है। इसके बाद आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 72 को देखिए, यहाँ भी आपको रॉन्ग इन्फॉर्मेशन ही सेलेक्ट करनी है। तो शेर बहादुर देउवा ये अभी हाल फिलहाल में नेपाल के नए प्रेसिडेंट चुने गए और पेड्रो कैस्टिलो ये बोलीविया के नए प्रेसिडेंट बने। तो नई नई जो यहाँ राष्ट्रपतियों की नियुक्ति हो रही है या चुनाव हो रहा है उससे संबंधित प्रश्न है, गलत आपको चुनना है, तो दोनों गलत हैं यहाँ पे, इसीलिए हम सी वाले का चयन करते हैं। सी को चुनने का मतलब ये होगा कि दोनों यहाँ पे झूठ बोल रहे हैं। शेर बहादुर देउवा ये नेपाल के नए प्रधानमंत्री बने, न कि राष्ट्रपति, और पेड्रो कैस्टिलो ये पेरू के नए राष्ट्रपति बने, ठीक है, बोलीविया यहाँ पे नहीं होगा, पेरू होगा और यहाँ पे प्रधानमंत्री होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 73 को देखते हैं। यहाँ दो स्टेटमेंट है, आपसे सही इसमें से पूछा जा रहा है कौन सा है। तो बासवराज बोम्मई अभी हाल फिलहाल में तेईसवें मुख्यमंत्री कर्नाटक के बना, बन गए हैं और आईपीएस अधिकारी राकेश अस्थाना इनको अभी हाल में मुंबई का नया पुलिस आयुक्त बनाया गया है, ये दिया हुआ है। अब बताइए कि इसमें से सही क्या है। प्रश्न का जो अंग्रेजी वर्जन है वो आप यहाँ देख रहे हैं, मतलब ये मुंबई के नए कमिश्नर बने हैं, पुलिस कमिश्नर। तो क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट यानी 73 को आप देख रहे हैं, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा सोचकर बताइएगा। पहला वाला हो जाएगा, क्योंकि इसमें हमें करेक्ट ऑप्शन सेलेक्ट करना था, तो पहले को चुनने का मतलब क्या है कि सिर्फ पहला जो ऊपर का बासवराज बोम्मई का दिया है वही सही है। ये जो आईपीएस अधिकारी है राकेश अस्थाना, ये असल में दिल्ली के नए पुलिस आयुक्त मतलब बने हैं, ये कमिश्नर के तौर पे यहाँ आए, तो यहाँ मुंबई नहीं बल्कि दिल्ली होगा। इसके बाद अगले प्रश्न को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 74, गलत विकल्प का आपको चयन करना है। तो श्री थावरचंद्र गहलोत जो है इन्हें भी हाल फिलहाल में कर्नाटक का नया राज्यपाल यानी गवर्नर बनाया गया है। और हरिबाबू कंभलपति इनको हाल फिलहाल में मिजोरम का नया गवर्नर बनाया गया है। मंगू भाई छगन भाई पटेल, काफ़ी अच्छा नाम है, तो इन्हें हाल फिलहाल में मध्य प्रदेश का गवर्नर बनाया गया है। और बंडारू दत्तात्रेय ये उत्तराखंड के राज्यपाल बने, उत्तराखंड के राज्यपाल बने। तो आप बताएँ कि इसमें से गलत कौन सा है। चार सीधे सीधे स्टेटमेंट है और गल, जो गलत स्टेटमेंट है वो बहुत आसान है। डी होगा, आप जानते हैं, ठीक है। बंडारू दत्तात्रेय ये उत्तराखंड से संबंधित है ही नहीं, तो ये कहाँ से संबंधित है जरा बताइएगा। इनकी अभी नई नियुक्ति हुई है लेकिन कहाँ के लिए हुई है, ठीक, ये आपके लिए क्वेश्चन है और बाकी सभी सही। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। हाँ, एक चीज़ है कि उत्तराखंड के नए राज्यपाल कौन बने हैं, तो इसमें आप देख लीजिए जो बंडारू दत्तात्रेय है उनका आप बताइए, और साथ में ये भी बताइए कि उत्तराखंड के नए राज्यपाल किसको चुना गया है या वर्तमान में कौन है। चुना अगर नहीं भी गया हो तो वर्तमान वाला बताइए। इसके बाद 75 को देखिए, select the incorrect option among the following. Tokyo खेलों में ओलंपिक लॉरेल पुरस्कार ये मोहम्मद यूनुस को प्राप्त हुआ है। इसके बाद कुवे-, कुवेंपु राष्ट्रीय पुरस्कार 2020 ये सुबोध सरकार को मिला है। दो हज़ार इक्कीस के लिए फुकुओका ग्रैंड पुरस्कार ये पलागुम्बी साईनाथ को मिला है। और अर्थशास्त्र के लिए हम्बोल्ट रिसर्च अवार्ड ये कौशिक बसु को मिला है। तो ये चार अलग-अलग इसमें पेयर दिए, तीन सही है और एक गलत है। कौन सा गलत है बताइए। तो 75 का जो राइट आंसर है वो बी हो जाएगा। इसमें जो 2021 वाला दिया है वो ठीक ठाक है, मतलब टोक्यो खेलों में जो ओलंपिक लॉरेंस पुरस्कार है वो यूनुस जी को मिला हुआ है, ये सही है। इसमें करेक्ट आंसर हमारा क्या होगा, बी वाला होगा। और 2021 के लिए फुकुओका जो ग्रैंड पुरस्कार है वो पलागुम्बी साईनाथ ये पत्रकार हैं, इनको मिला है। जबकि अर्थशास्त्र के लिए हम्बोल्ट रिसर्च अवार्ड मिलता है ये कौशिक बसु को मिला है, जो कि एक इंडियन इकोनॉमिस्ट है। और कुवेंपु राष्ट्रीय पुरस्कार ये ओड़ी, एक उड़िया भाषा के कवि हैं, इनका नाम है राज, राजेंद्र किशोर पंडा, उनको मिला हुआ है। तो यहाँ पर वही गलत दिया था। इसके बाद आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 76 को देख लेते हैं। हरियाणा राज्य में कितने उपमंडल और तहसीलें हैं जरा बताइए। उपमंडल 74 हैं और तहसीलें चौरानवे हैं, या फिर बाकी जो डिजिट है वो भी दी हुई है। तो इसमें अगर आप देखें तो जो उपमंडल है उनकी संख्या 74 है, मतलब सब डिवीजन्स की बात हो रही है। और जो तहसीलें हैं, मतलब यहाँ तहसीलों की बात की जाए तो 94 है। तो इसका करेक्ट आंसर इसमें से कौन सा होगा, ए वाला हो जाएगा जो ऊपर ही दिया है। इसके बाद 77 में चलिए, 2019 के आंकड़ों के हिसाब से क्षेत्रफल की दृष्टि से हरियाणा राज्य देश में कौन से नंबर पर आता है, वो पोजीशन आपको बतानी है। और क्षेत्रफल के लिहाज से हरियाणा राज्य में कौन सा सबसे बड़ा जिला है, मतलब किसका आकार सबसे ज़्यादा है। तो यहाँ अट्ठारहवां और सिरसा दिया है, बीसवां और सिरसा दिया है, इसके अलावा अट्ठारहवां और बीसवां सोनीपत के साथ दिया है। तो बताएं इसमें से कौन सा होगा, बी वाला हो जाएगा। क्षेत्रफल की दृष्टि से अगर देश में स्थान देखा जाए, ये 2019 का लेटेस्ट डाटा है, तो हरियाणा राज्य बीसवें स्थान पर आता है, बहुत बड़ा नहीं है। पहले ये पूरा एक बड़ा सा पंजाब प्रांत हुआ करता था और पंजाब का एक बहुत बड़ा भाग तो जब बंटवारा हुआ तो पाकिस्तान में चला गया। जो बचा हुआ पंजाब था उसमें से हिंदी भाषी क्षेत्र के रूप में हरियाणा अलग होता है, तो ये छोटा सा है, ठीक है। तो इसमें बीसवें स्थान पे है और सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला जिला ये सिरसा है। तो इसमें करेक्ट आंसर हमारा क्या हो जाएगा, ये बीसवां और सिरसा वाला, यानी जो बी वाला ऑप्शन है ये परफेक्ट है। सिरसा का क्षेत्रफल लगभग कितना है, चार हज़ार दो सौ सतहत्तर स्क्वायर किलोमीटर के आसपास। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 78 को देखते हैं। What was the population density of state of Haryana? What is the rank of state of Haryana in India in term of population as per the data of census 2011? अभी 2011 का ही सेंसस चल रहा है, जब नया डाटा पब्लिश होगा तो वो अपडेट हो जाएगा, लेकिन फिलहाल आपको एग्जाम इसी सेंसस पे देना है। तो 573 और सत्रहवां दिया है, इसी प्रकार से सत्रहवां, अठारहवां और कुछ डिजिट दी हुई है। तो आप बताइए, जनसंख्या घनत्व आपको देखना है और यहाँ जनसंख्या के लिहाज से भारत में कौन सा स्थान है, पीछे हमने क्षेत्रफल के लिहाज से देखा था, यहाँ पॉपुलेशन वाइज देखना है। तो 78 का हो जाएगा डी वाला, मतलब यहाँ पे पॉपुलेशन डेंसिटी कितनी है वो 573 है और अट्ठारहवां स्थान है जनसंख्या के लिहाज से।
ठीक, इसके बाद आगे चलते हैं। तो क्षेत्रफल कम है लेकिन जनसंख्या ठीक ठाक है। Question number 79, the budget of financial year 2021-22 is how many percent more than the rate. यहाँ आप देख रहे हैं one lakh thirty seven thousand seven hundred thirty eight crore of the financial year 2020-21, मतलब ये हरियाणा बजट 2021-22 की बात करें तो आप बताइए इसमें से कौन सा परसेंट होगा, कितने परसेंट, मतलब कितना अधिक है पिछली बार से ये पूछा जा रहा है, लेकिन वो अंक नहीं पूछा जा रहा है, आपसे प्रतिशत पूछा जा रहा है। तो ये 11% पिछली बार से ज़्यादा है, 12% पिछली बार से ज़्यादा है, या 13 है, या फिर 14 है। तो जो वित्तीय वर्ष था उसमें आपने बजट पिछला वाला देख ही लिया और उससे ये 13% ज़्यादा है। ठीक, तो इसमें आंकड़ा जो है वो सी वाला परफेक्ट है, 13% अधिक। क्वेश्चन नंबर 80 को देखते हैं। संशोधित अनुमान 2020-21 के लिहाज से राजकोषीय घाटा सकल राज्य घरेलू उत्पाद का कितने प्रतिशत रहने का अनुमान है ये आपको बताना है। और साथ में ये पूछा गया है कि आगामी वर्ष 2021-22 के लिए यह सकल राज्य घरेलू उत्पादन का कितने प्रतिशत रहने का अनुमान है। यहाँ हरियाणा बजट को आधार बनाइएगा, ये यूनियन बजट नहीं है। तो देखिए यहाँ पे दोनों के परसेंटेज दिए हुए हैं और बात किसकी की जा रही है, फिजिकल डिफेक्ट है, तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो बी हो जाएगा। मतलब जो संशोधित अनुमान है उसके लिहाज से अगर देखा जाए तो fiscal defect is estimated at 2.90% and the gross state domestic product for the revised estimate, मतलब ये रिवाइज्ड एस्टिमेट है उसके हिसाब से 2020-21 का जो पूरा सत्र था, for the next year 2021-22 it has been estimated at 3.83% of the gross state domestic product. तो करेक्ट आंसर हमारा कौन सा हो जाएगा, बी वाला हो जाएगा। इसे सेलेक्ट करते हैं और आगे चलते हैं। देखिए अगले प्रश्न में यानी इक्यासीवें में आपसे पूछा गया है कि हरियाणा देश, ये हरियाणा देश नहीं है, हरियाणा राज्य है, वाक्य पूरा पढ़िए। तो हरियाणा देश के कुल जीएसटी संग्रह में, मतलब जो जीएसटी का संग्रह होता है उसमें कितने परसेंट का अपना रोल प्ले करता है, ये हरियाणा राज्य के बजट से ही आपको मिलेगा डाटा। तो हरियाणा बजट का और जो इकोनॉमिक सर्वे है उसका पूरा एक वीडियो बना के दोनों भाषाओं में आपको दे, दिया जा चुका है, उसे एक बार देख लीजिएगा। तो बताइए कितना परसेंट वो शेयर करता है, 5.8, 4.8, 5.4 या 4.5। अब ये सिंपल क्वेश्चन है, फैक्चुअल है, आपको अगर आता रहेगा तो ही आप कर सकते हैं। 4.5% का वो रोल प्ले करता है, इसे आपको पता होना चाहिए, 4.5%। तो इसका जो लास्ट आंसर है यानी डी वाला वही सही है। इसके बाद बयासीवें को देखते हैं। हरियाणा सरकार ने आयुष विभाग के अंतर्गत पूरे राज्य में कितने हेल्थ वेलनेस सेंटर स्थापित करने का प्रस्ताव दिया है। ठीक है, आयुष डिपार्टमेंट जो है उसके अकॉर्डिंग तो 1000 है, 1500 है, 2000 है या टू हन-, 2500 है। इसमें से कितने हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर स्थापित करने का इस बार प्रावधान है। तो बयासीवें का हो जाएगा ए वाला, कुल मिलाकर पूरे राज्य में 1000 जो हेल्थ वेलनेस सेंटर है उनको स्थापित करने का प्रस्ताव है। 1000 संख्या है, उसको याद रखिएगा। Special emphasis has been given to the boost the capital infrastructure in 2021-22 by creating reserve fund of, अब इसके बाद ब्लैंक स्पेस है उसमें आपको धनराशि भरनी है for multi sector development initiative. ये हरियाणा का जो इकोनॉमिक सर्वे है वहाँ से क्वेश्चन उठाया गया है। तो बजट से ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो है वो इकोनॉमिक सर्वे होता है, क्योंकि उसमें हम पीछे के साल का जो पिछला वित्तीय वर्ष था उसका पूरा लेखा जोखा मालूम कर लेते हैं कि कितना हमने अचीव किया है और वहाँ से अच्छे खासे प्रश्न बनते हैं। तो बताइए इसमें से कितनी धनराशि यहाँ पे ब्लैंक स्पेस में भरेंगे।
तो इसमें जो करेक्ट आंसर है वो बी हो जाएगा। बी को पहले मार्क कर लीजिए, आठ हज़ार पाँच सौ पचासी करोड़, ठीक है, इतनी धनराशि। बहुक्षेत्रीय जो विकास कार्य होते हैं उनके लिए इतनी धनराशि की आरक्षित निधि को सृजित किया जाएगा और जो पूंजी अवसंरचना है उसको बढ़ावा देने पर काम किया जाएगा। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। देखिए प्रश्न संख्या चौरासी में कहा गया कि in which of the following two district of state of Haryana are the doctor Mangal Sen government medical college and Shri Atal Bihari Vajpayee government medical college being established. Haryana budget से ही ये क्वेश्चन उठाया गया है। मतलब ये दोनों जो चिकित्सा महाविद्यालय हैं, आजकल हेल्थ वाला सेक्टर सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी में सबके है, तो ये दोनों स्थापित किए जाएंगे। कौन से दो जिले, जिलों के नाम आपको बताना है। भिवानी और गुरुग्राम है, अंबाला और गुरुग्राम है। इसी प्रकार से भिवानी और फरीदाबाद और अंबाला और फरीदाबाद दिया है। तो 84 का हो जाएगा सी वाला। सी वाले को पहले चुन लेते हैं, भिवानी और फरीदाबाद, ठीक है, ये वाला भिवानी में मंगल सेन जो महाविद्यालय है वो खुलेगा और फरीदाबाद में अटल बिहारी वाजपेयी जी के नाम पे। इसे हमने देखा। क्वेश्चन नंबर 85, नवीनतम आंकड़े जो है मतलब लेटेस्ट डाटा, उसके हिसाब से हरियाणा की जो अर्थव्यवस्था है उसमें प्राइमरी सेक्टर, सेकेंडरी सेक्टर और टर्शियरी सेक्टर जो है उसका रोल कितना है। तो यहाँ प्रतिशत में आपको रोल बताना है। पहले प्राइमरी होगा, उसके बाद सेकेंडरी, उसके बाद टर्शियरी। तो तीनों जो ब्लैंक स्पेस है उन्हें आप सेलेक्ट करिए, इसमें से कौन सा होगा। 19.3 परसेंट, थर्टी परसेंट और 50.7 परसेंट है। ऐसे ही तीन डाटा और दे रखा है। तो क्वेश्चन नंबर 85 का जो राइट आंसर है वो इसमें बी वाला हो जाएगा। मतलब 19.1 परसेंट ये क्या है, प्राइमरी सेक्टर का है। 30 परसेंट जो है ये सेकेंडरी सेक्टर का है और 50.9 परसेंट ये टर्शियरी सेक्टर का है। तो आप देख रहे हैं कि जितने भी प्राइमरी सेक्टर में आने वाले चीज़ें हैं, वस्तुएं हैं, उन सभी का महत्व कम होता जा रहा है और इसीलिए वो बेजान होती जा रही है। ये चिंताजनक बात है। इसके बाद अगले को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 86, निम्नलिखित में से गेहूं का कौन सा रोग टिटलेटिया इंडिका नाम के कवक से होता है? टिटलेटिया इंडिका ये कवक का नाम है, फंगी का नाम है। इससे कौन सा रोग हो जाता है बताइए। तो अनावृत कंड रोग है, सेहू रोग है, रस्ट है और करनाल बंट है। बताइए इसमें से कौन सा होगा? तो डी वाला हो जाएगा। करनाल बंट नाम की जो बीमारी है वो टिटलेटिया इंडिका नाम के फंगी से या फंगस आप कह लीजिए उससे होती है। ठीक है, इसके बाद आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर, इसका अंग्रेजी वर्जन आप यहाँ देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 87 में आपसे पूछा गया कि चारकोल रॉट नाम की जो डिजीज है वो एक मृदाजनित रोग है, यानी मिट्टी से होता है। तो निम्नलिखित में से वो किस फसल को प्रभावित नहीं कर सकता है? अर्थात तीन जो है वो प्रभावित होंगे लेकिन एक प्रभावित नहीं होगा, तो इसमें तीन ही ऑप्शन ही है और डी वाले में कहा है कि इसमें से कोई नहीं। बताइए कौन सा सही उत्तर होगा। तो 87 का जो राइट आंसर है वो डी हो जाएगा। इसमें जितने भी दिए हैं, चूंकि ये पूछ रहा है ना कि किसको प्रभावित नहीं करता है, तो इसलिए इसमें से कोई नहीं वाला विकल्प चुनने में ही बुद्धिमानी है, क्योंकि ये जो रोग होता है चारकोल रॉट नाम का, ये सोयाबीन की जड़ों में लग जाता है, तनों में लग जाता है, और मक्का और सूरजमुखी अगर सोयाबीन के आसपास बोए गए हैं तो उनको भी ये प्रभावित करता है। मेनली ये होता है सोयाबीन में, लेकिन प्रभावित इन तीनों को करता है। इसके बाद 88 को देखते हैं।
इसमें कहा गया कि कौन सी वेराइटी अरहर की नहीं है, मतलब पीजन पी की इसमें से कौन सी वेराइटी नहीं है वो आप बताइए। तो रचना, मालवी चमत्कार, पारस और पूसा सिक्सटीन, ऐसे अच्छे अच्छे नाम दिए हैं। देखिए 88 का हो जाएगा ए वाला। इसमें जो रचना है, ठीक, ये अरहर की प्रजाति नहीं है बल्कि मटर, दलहन की ही प्रजाति है, मटर की है। बढ़िया क्वालिटी की जो मटर होती है उसमें रचना एक ही जात की भी ब्रीड है। बाकी जितने आप देख रहे हैं मालवी चमत्कार, पारस, पूसा सिक्सटीन, ये सब अरहर की प्रमुख किस्मों के तौर पे देखी जाती है, यानी पीजन पी की। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 89 को देखते हैं। भारत का पिट्सबर्ग कहा जाता है जमशेदपुर को, फलों की टोकरी कहा जाता है उत्तराखंड को, बैंकिंग का पालना कहा जाता है भारत में कर्नाटक राज्य को, और बुनकरों का शहर कहा जाता है पानीपत को, हरियाणा राज्य का। तो आप बताएँ कि इसमें से तीन तो सही है, एक गलत कौन सा है वो बताना है। इसका जो अंग्रेजी वर्जन है उसे आप यहाँ देख पा रहे हैं, और इसका जो राइट आंसर है वो इसमें से कौन सा होगा, बी वाला हो जाएगा, वही एकमात्र इसमें इनकरेक्ट। बी वाले को देख लेते हैं। बास्केट ऑफ फ्रूट जो कहा गया है, फलों की डलिया, ये किसको कहते हैं, हिमाचल प्रदेश को कहते हैं, बाकी सभी सही। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 90, अंतर्राष्ट्रीय संगठन और उनका हेडक्वार्टर दे रखा है, तो इसमें आपको ये बताना है कि गलत मैच कौन सा है। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर जेनेवा में है, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का हेडक्वार्टर वाशिंगटन डीसी में है, इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी का मुख्यालय ग्लैंड में है, और ग्लैंड है कहाँ पे, स्विट्जरलैंड में है। इसके बाद फूड और एग्रीकल्चरल ऑर्गेनाइजेशन, इसका हेडक्वार्टर इटली में है, यानी रोम शहर में है। तो आप बताएँ गलत कौन सा है। इसका जो करेक्ट आंसर है वो सी हो जाएगा। ये जो अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी है ना, मतलब एटॉमिक एनर्जी एजेंसी, इसका हेडक्वार्टर ग्लैंड में नहीं है बल्कि वियना में है, और वियना कहाँ पे है, ऑस्ट्रिया में है। तो इसमें हमें रॉन्ग ही सेलेक्ट करना था, तो सी वाले को चुन लिया। बाकी जो है उनको ध्यान दीजिएगा, उनके नाम याद रखने। अगले प्रश्न को देखते हैं, यानी 91, और 91 में आपसे पूछा गया, ये पॉलिटी का क्वेश्चन है। पूछा जा रहा है कि which of the following parts of constitution are related to union territories and scheduled and tribal areas. बताइए कौन सा पार्ट इससे बिलोंग करता है। दो अलग अलग पार्ट्स के बारे में आपसे पूछा जा रहा है। पहला जो है वो यूटीज से बिलोंग करे और दूसरा अनुसूचित जाति जनजाति क्षेत्र से बिलोंग करे। तो यहाँ पर दिया हुआ है भाग आठ है, भाग दस है, भाग नौ है, भाग ग्यारह है, ऐसे करके दिया है। 91 का ए वाला सही है। भाग आठ जो संविधान का भाग आठ है वो संघ राज्य क्षेत्रों से बिलोंग करता है, और जो भाग दसवां है वो शेड्यूल और ट्राइबल एरियाज जो है उनसे बिलोंग करता है। तो हमने जो ए वाला है उसको चुन लिया। इसके बाद अब 92 की ओर चलते हैं। अब 92 को आप देखें, इसमें कहा गया कि जो नागरिकों के लिए समान नागरिक संहिता है, मतलब जिसे आप कहते हैं uniform civil code for the citizen, और राज्यपाल की नियुक्ति यानी अपॉइंटमेंट ऑफ गवर्नर, इन दोनों से संबंधित अनुच्छेद आपको सेलेक्ट करने हैं। मतलब पहला वाला जो अनुच्छेद है वो यूनिफॉर्म सिविल कोड से अटैच होना चाहिए, उससे संबंधित होना चाहिए, और गवर्नर के अपॉइंटमेंट को धारण करने वाला अनुच्छेद इसमें से आपको सेलेक्ट करना है। तो आर्टिकल 45, 154 ऐसे करके दिया हुआ है। देखिए 92 का डी वाला सही है। अनुच्छेद 44 में यूनिफॉर्म सिविल कोड की बात की जाती है, ये आप डी में देख रहे हैं, और आर्टिकल नंबर 155 यानी आर्टिकल नंबर 155 की अगर बात करें तो इसमें गवर्नर की अपॉइंटमेंट कैसे होगी ये दिया जाता है। इसके बाद आगे चलते हैं, राष्ट्रपति ही नियुक्ति करता है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 93, यहाँ कहा गया कि कौन सा गलत विकल्प है उसको बताइए। तो आर्टिकल नंबर 280 इसमें वित्त आयोग यानी जो फाइनेंस कमीशन है उसका प्रावधान है। आर्टिकल नंबर 51 में मौलिक कर्तव्य यानी फंडामेंटल ड्यूटीज हैं 51 में ऐसा दिया हुआ है। और आर्टिकल नंबर 312 में अखिल भारतीय सेवाएं यानी ऑल इंडिया सर्विसेज यूपीएससी वगैरह उनका प्रावधान है। और 360 जो है इसमें वित्तीय आपातकाल के बारे में जो कि भारत में कभी नहीं लगा है उसका पूरा प्रावधान दिखाई देता है, मतलब फाइनेंशियल इमरजेंसी। तो 93 का जो करेक्ट आंसर है वो पी वाला हो जाएगा। बी वाले को आप देखकर ही समझ रहे हैं, मौलिक कर्तव्य को बाद में जोड़ा गया है तो इसमें जगह ही नहीं थी कि जोड़ा जाए, तो यहाँ पर एक ए या क जो है वो जोड़ दिया गया। मतलब आप ऐसे कह सकते हैं कि जो फिफ्टी वन ए है उसमें फंडामेंटल ड्यूटीज़ का प्रावधान दिखाई देता है, 51 तो पहले से ही रिजर्व था, बाकी सभी सही। इसके बाद आगे चलते हैं, तो इसके जितने और सही हैं उनको भी एक बार देख लीजिएगा। Which of the following language had been added to eighth schedule by seventy first amendment act of 1992। अब यहाँ ये दे दिया है कि अमेंडमेंट एक्ट का जो सन है वो कौन सा है, इकहत्तरवें नंबर का ये संविधान संशोधन होता है और उसके द्वारा कुछ भाषाओं को जो आठवीं अनुसूची है उसमें जोड़ा जाता है और ये उन्नीस सौ बानवे में होता है। तो कौन सी भाषाएं ऐड होती हैं फिलहाल आपको ये देखना है। कोंकणी, सिंधी और मणिपुरी है, इसी प्रकार से मैथिली और मणिपुरी साथ में जुड़ी है, संथाली और नेपाली का भी नाम आ गया है। तो पेयर कौन सा सही है? ये ट्रिपलेट्स हैं, तीन, तीन तीन का जोड़ा बना हुआ है। 94 का सी वाला सही हो जाएगा। कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली इन तीनों को ये जो बानवेवां संविधान संशोधन है, माफ कीजिएगा सेवेंटी फर्स्ट नंबर का यानी इकहत्तरवां संविधान संशोधन है, उसके द्वारा शामिल किया जाता है। तो इसमें ये वाला जो पेयर है ये सही। 95 को देखते हैं। इसमें आपसे पूछा गया कि tenth schedule has been added to the constitution by which of the following amendment act, मतलब दसवीं अनुसूची को किस अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू जोड़ा गया है कॉन्स्टिट्यूशन में, और twelfth schedule has been added to the constitution by which of the amendment act, यानी बारहवीं को किस अमेंडमेंट के द्वारा जोड़ा गया है, वो दोनों आपको बताना है, मतलब उनका नंबर बताना है। तो यहाँ कुछ पेयर दे रखे हैं, आप देखिए। इसका देखिए ए वाला सही है, ये जो दसवीं अनुसूची है इसको संविधान में बावनवें नंबर का अमेंडमेंट किया जाता है तब जाकर जोड़ा जाता है, और ये जो बारहवीं अनुसूची आप देख रहे हैं इसको चौहत्तरवां संशोधन करके ऐड किया गया है। इसके बाद 96 को देखते हैं। 96 में आपसे पूछा जा रहा है कि which of the following feature of constitution of India has not been taken from the government of India act 1935। Government of India act 1935 ये बहुत बड़ा था, इसके अंदर बहुत सारे आर्टिकल थे और अधिकतर ढांचा हमने वहीं से लिया है, मतलब वो पूरा एक न्यू वहीं से उठाई है और उसके बाद अलग-अलग जो देशों के संविधान है या चीज़ें हैं उनसे हमने बोरो किया है, लेकिन मैक्सिमम पार्ट यहीं से लिया गया है। तो पूरा ब्रिटिश ढांचे वाला संविधान हमारा है, इसको स्वीकार करने में कोई संकोच नहीं होना चाहिए क्योंकि ये वास्तविकता है। बताइए इसमें से कौन सा जो है वो शामिल नहीं है। संघीय तंत्र दिया है यानी फेडरल सिस्टम है, ऑफिस ऑफ गवर्नर है, पब्लिक सर्विस कमीशन है और लेजिस्लेटिव प्रोसीजर है। तीन जो है वो इसी से लिए गए, मतलब 1935 वाले से, एक इससे बाहर है। तो 96 का जो राइट आंसर है वो डी हो जाएगा।
ठीक है, डी वाले को चुन लेते हैं, ये इससे बाहर है भाई, विधायी प्रक्रिया यहाँ से नहीं उठाई गई। वैसे देखा जाए तो संघीय तंत्र यानी फेडरल सिस्टम है, ऑफिस ऑफ गवर्नर है, जुडिशियरी, इसके अलावा public service commission, emergency provision और एडमिनिस्ट्रेटिव डिटेल, ये सब कहाँ से उठाए गए? ये सब 1935 वाला जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट था वहाँ से लिए गए। विधायी प्रक्रिया यानी लेजिस्लेटिव जो प्रोसीडर है वो इसमें शामिल नहीं। इसके बाद अगले वाले यानी 97 को देखते हैं। संविधान की विशेषता आपको इसमें से सेलेक्ट करनी है। तो ब्रिटिश संविधान ये संसदीय शासन, यहाँ आप देखिए संसदीय शासन से जुड़ा हुआ है और असल में इसमें उल्टा दे दिया है, ये लिस्ट जो है ये उलट गई है, इसको आप ऐसे समझिए, संबंधित देश तो यहाँ पे है, ठीक, और जो संविधान की विशेषता है वो इधर है, ये विशेषता है और ये देश के संविधानों के नाम दिए हैं। तो ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन से संबंधित है संसदीय शासन, आयरिश कॉन्स्टिट्यूशन से मूल अधिकार और कनाडा का जो कॉन्स्टिट्यूशन है वहाँ से सशक्त केंद्र के साथ संघीय व्यवस्था और ऑस्ट्रेलियाई जो कॉन्स्टिट्यूशन था वहाँ से समवर्ती सूची। तो आप बताएँ कि इसमें से गलत कौन सा है? तीन सही है और एक गलत। उल्टा दिया है, ये ध्यान दीजिएगा, रिलेटेड कंट्री इस साइड में मतलब बाईं तरफ होगा और फीचर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन ये दाईं तरफ होगा। तो फिलहाल इसका जो करेक्ट आंसर है 97 का वो बी वाला है। बी वाले के हिसाब से देखिए इसमें गलत वही है, आयरिश कॉन्स्टिट्यूशन जो है वही वाला इसमें गलत दिया है, फंडामेंटल राइट। आयरिश कॉन्स्टिट्यूशन से हमने क्या लिया है बताइए, ये कमेंट बॉक्स में बताइएगा, बाकी सभी सही। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 98। यहाँ आप देखिए, अच्छा एक चीज़ है इसमें पिछले वाले को देख लीजिए जरा, आयरिश कॉन्स्टिट्यूशन के आगे लिखा हुआ है फंडामेंटल राइट, तो फंडामेंटल राइट कहाँ से लिया गया? ये तो अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन से उठाया गया है, तो यहाँ पे आयरिश दिया था। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, सिंपल क्वेश्चन है, आयरलैंड के संविधान से हमने क्या बोरो किया है? निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन कीजिए। संविधान सभा की समितियां और उनके अध्यक्ष दे रखे हैं। संविधान जब बनता है तो इतना डिटेल रहता है कि बहुत सारी कमेटी डेवलप करनी पड़ती, तो इन कमेटीज़ में कुछ मेंबर होते हैं और एक उसका अध्यक्ष होता है। तो संचालन समिति के अध्यक्ष उमानाथ सेन थे, प्रारूप समिति के अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, ऐसा इसमें दिया है। और सदन समिति जो थी यानी हाउस कमेटी, उसके अध्यक्ष थे पट्टाभी सीतारमैया, और प्रेस गैलरी कमेटी जो थी इसके बी आर अंबेडकर थे। बाकी तीन गलत है वो देखकर मालूम हो रहा है, लेकिन जो सही है उसकी तलाश आपको करनी। तो 98 का जो राइट आंसर है वो सी हो जाएगा। ये जो हाउस कमेटी है यहाँ आप देख रहे हैं, ये बी पट्टाभी सीतारमैया जो कि गांधी जी के चेले थे उनके द्वारा अध्यक्षता इसकी की गई थी। बाकी सभी गलत है, ये देखकर मालूम हो रहा है। संचालन समिति जो थी यानी स्टीयरिंग कमेटी जिसको कहा जाता है, वो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की अध्यक्षता में थी। ड्राफ्टिंग कमेटी के अध्यक्ष डॉक्टर बी आर अंबेडकर थे, ये सभी लोग जानते हैं। हाउस कमेटी को आपने देख ही लिया है, और इसके अलावा प्रेस गैलरी कमेटी जो है ये उष, उषानाथ सेन के द्वारा इसको लीड किया गया था। इसके बाद 99 को देखते हैं, शतक लगाने के हम काफ़ी करीब हैं। When the expert committee, when was the expert committee of Congress form, मतलब कांग्रेस की जो ये एक्सपर्ट कमेटी है इसको कब ऑर्गेनाइज किया गया है या इसका फॉर्मेशन होता है, और who was the chairman of expert committee. आप देखिए विशेषज्ञ समिति की बात हो रही है, तो डेट आपको बतानी है और इसके अध्यक्ष का नाम बताना है। यहाँ 8 जुलाई 1946 और डॉक्टर बी आर अंबेडकर का नाम है। व्यक्तियों के तौर पे दो ही व्यक्ति हैं, अंबेडकर जी हैं और नेहरू जी हैं, और डेट यहाँ दी हुई है सभी जुलाई की है, सब 1946 की है, तारीखें अलग अलग है।
तो 99 का जो करेक्ट आंसर है वो सी हो जाएगा। ये 8 जुलाई 1946 की तारीख थी, ठीक है। और जवाहरलाल नेहरू ये विशेषज्ञ समिति के अध्यक्ष थे। इसके बाद अब अंतिम प्रश्न को देखते हैं जो कि है क्वेश्चन नंबर 100 और ये भी पॉलिटी का ही है। इसमें आपसे पूछा जा रहा है कि under which of the following article have a special provision with respect to the state of Manipur been given, मतलब ये कौन सा नंबर का आर्टिकल है वो आपको बताना है, जिसमें कि मणिपुर राज्य के लिए विशेष प्रावधान का जो सिस्टम है वो दिखाई देता है। Under which of the following article have the special provision with respect to state of Karnataka, Karnataka राज्य के लिए जो स्पेशल प्रोविजन थे वो किस आर्टिकल में दिखाई देते हैं वो भी आपको बताना है। तो 371 नंबर का आर्टिकल इन मामलों से जुड़ा हुआ है। अब इसमें कई सारे सेगमेंट्स हैं, जैसे कि ए बी सी डी ये पूरा चला गया है आगे तक, आई जे के एल। तो आप देखकर बताइए इसमें से पेयर कौन सा सही होगा। पहले वाले में आप देखिएगा मणिपुर को और दूसरे वाले में देखिएगा कर्नाटक राज्य को। तो ये जो क्वेश्चन नंबर 100 है इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। डी का मतलब क्या, ये वाला। असल में जो आर्टिकल 371 सी है उसमें मणिपुर राज्य से जुड़े हुए स्पेशल प्रोविजन है और 371 जे जो है इसमें कर्नाटक राज्य से जुड़े हुए विशेष प्रावधान हमें दिखाई देते हैं। और इसके साथ ही ये मॉक टेस्ट यहाँ पर समाप्त होता है और तब तक के लिए नमस्कार।